स्टेट पॉलिसी देखना स्टार्ट किया था। कल हम लोगों ने आर्टिकल 36, 37, 38 और 39 के अलग अलग प्रोविजन देखे हुए थे। आज जो हम लोगों को आगे आर्टिकल देखना है आर्टिकल 39 ए है और ये आर्टिकल 39 ए यह फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत। ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में इस आर्टिकल के लिए जगह नहीं थी, ये बाद में जोड़ा गया 1976 में। इसमें जो बात कही गई है पहले उसको समझते हैं और क्यों कही गई है उन चीजों को समझते हैं। यहां पर बोला गया है कि equal justice and free legal aid. तो यहां पर जो मेन थ्रस्ट जो यहां पर है वो ये है कि समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता यहां लोगों को मिलनी चाहिए। यहां आगे बोला गया है कि the state shall secure that the operation of the legal system, जो हमारी विधिक व्यवस्था है उसकी जो यहां पर ऑपरेशन है वह इस तरीके से होना चाहिए जो कि प्रमोट करे किस चीज को, जस्टिस को, on a basis of equal opportunity, on a basis of equal opportunity and shall in particular provide free legal aid by suitable legislation or schemes or in any other way to ensure that opportunities for securing justice are not denied to any citizen by reason of economic or other disabilities. किसी भी कारणवश किसी को न्याय न मिले तो न्याय अगर नहीं होगा तो फिर लोकतंत्र का कोई मतलब नहीं होगा। जस्टिस ही डेमोक्रेसी को डिफाइन करता है कि डेमोक्रेसी वो सिस्टम है जहां पर हम देखते हैं कि न्यायपूर्ण समाज देखने को मिलता है। इसको एक बार और देखते हैं। <clears throat> अनुच्छेद उनतालीस का समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता की बात करता है और यहां पर बोला गया है कि राज्य यह सुनिश्चित करेगा कि विधिक तंत्र इस प्रकार काम करे कि समान अवसर के आधार पर न्याय सुलभ हो और वह विशिष्टतया यह सुनिश्चित करने के लिए कि आर्थिक या किसी अन्य निर्योग्यता के कारण कोई नागरिक न्याय प्राप्त करने के अवसर से वंचित न रह जाए। इसके लिए उपयुक्त कानून बनाए, योजना चलाए या किसी भी तरीके से निःशुल्क विधिक सहायता की व्यवस्था करेगा। तो आर्टिकल 39 जो ए है वह फ्री लीगल एड और इक्वल जस्टिस की बात करता है। तो यहां पर हम लोगों को देखना है आर्टिकल 39 ए और यह आर्टिकल 39 ए वह इक्वल जस्टिस की बात करता है, समान न्याय और फ्री लीगल एड की बात करता है, यानी निःशुल्क विधिक सहायता की बात यहां पर की गई है। तो दो चीजें यहां पर हैं। अब एक चीज समझते हैं यहां पर, जैसा हमने बताया कि ये फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से ऐड किया गया था, तो ये ध्यान रखना है फैक्चुअल। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जो हमारा लीगल सिस्टम का पूरा बेस होना चाहिए। आर्टिकल क्या कहता है कि हमारा जो लीगल सिस्टम है वह लीगल सिस्टम किस प्रिंसिपल पर काम करना चाहिए, किस थ्योरी पर काम करना चाहिए। तो ये कहता है कि हमारा लीगल सिस्टम इस बात पर बल देना चाहिए कि जस्टिस फॉर ऑल, सभी लोगों के लिए न्याय हो, चाहे वह अमीर हो चाहे वो गरीब हो, जस्टिस फॉर ऑल। लेकिन यहां पर यह देखा जाता है कि न्याय तक सभी की पहुंच नहीं है, यानी एक्सेस टू जस्टिस जो है यहां सभी लोगों तक नहीं है। तो एक्सेस टू जस्टिस सभी लोगों की होनी चाहिए, एक्सेस टू जस्टिस जो है यहां पर सभी लोगों की होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। यहां पर कई तरीके के बैरियर जो हैं वो देखे जाते हैं, कई तरीके की बाधाएं देखी जाती हैं जो न्याय तक नहीं पहुंचने देती हैं। अगर हम यहां पर देखें तो इसके क्या-क्या वजह हैं, तो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम यहां पर आता है वह है लीगल लिटरेसी का अभाव, लैक ऑफ लीगल लिटरेसी, यानी विधिक साक्षरता का अभाव। इसे नॉलेज बैरियर कहते हैं, इसे नॉलेज बैरियर कहते हैं। यह लैक ऑफ लीगल लिटरेसी है। हमारे देश में, हमारे समाज में बहुत से लोगों को यह मालूम ही नहीं है कि उनके संवैधानिक अधिकार क्या हैं। आप लोग भी अगर पॉलिटी की क्लास नहीं कर रहे होते तो बहुत से लोगों को फंडामेंटल राइट्स के बारे में, डीपीएसपी के बारे में सही तरीके से जानकारी नहीं होती। इसी तरीके के तमाम कानून बनाए गए हैं, न तो हम सूचा-, सूचना के अधिकार के बारे में, शिक्षा के अधिकार के बारे में, ऐसे तमाम जो अधिकार हम लोगों को अलग-अलग कानूनों के जरिए दिए गए हैं, कई जगहों पर हमें नहीं मालूम है। अगर हमारा शोषण होता है, अगर हमारे साथ कुछ गलत हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में भी कई बार हम इसलिए आवाज नहीं उठा पाते हैं क्योंकि हमें मालूम ही नहीं है कि इसके बारे में संविधान क्या कहता है, कानून क्या कहता है, न्यायिक व्यवस्था क्या कहती है। और शायद अगर हमें मालूम रहता तो हम न्याय तक पहुंच पाते, हम वहां पर अदालत तक पहुंच पाते, हम पुलिस प्रशासन तक पहुंच पाते। लेकिन जो सबसे बड़ा बैरियर आता है वो नॉलेज बैरियर है, वह लीगल लिटरेसी का न होना है। और इस वजह से बहुत से लोगों के अधिकारों का हनन जरूर होता है, लेकिन वे इसे क्लेम नहीं करते। दूसरी और बड़ी प्रॉब्लम यहां पर आती है ज्योग्राफिकल बैरियर की, यानी ज्योग्राफिकल बैरियर जस्टिस में एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है। हमारे देश में बहुत से लोग बड़े दूर दराज इलाकों में रहते हैं और वहां से एडमिनिस्ट्रेशन या जो कोर्ट है वह काफी ज्यादा दूर होता है, इसलिए वहां पर आना जाना उनके लिए पॉसिबल नहीं हो पाता है। यही रीजन है कि ऐसी जगहों पर अगर कोई भी इनजस्टिस जैसी एक्टिविटीज होती भी है तो उसकी आवाज वहां पर नहीं उठ पाती है। पहले के समय में जब ट्रांसपोर्टेशन बिल्कुल खराब हुआ करता था तो शहर में जहां पर न्यायालय होता था वहां से 25-30-30 किलोमीटर दूर लोग रहा करते थे और अगर उन्हें न्यायालय आना है तो पैदल आना पड़ता था। ऐसे में बहुत से लोग वह न्याय के बारे में भू-, सोचना ही भूल जाते थे कि किसी किसी तरीके से वहां पर पहुंचना है। आप सोचिए कि अगर नागालैंड में बैठा हुआ कोई व्यक्ति उसे न्याय चाहिए सुप्रीम कोर्ट से, तो दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट है, वह नागालैंड में दीमापुर में उसको नहीं मिलने वाला है, कन्याकुमारी में बैठकर नहीं मिलने वाला है। और यह सभी लोगों के लिए यहां पर इतना एक्सेसिबल नहीं है कि सब लोग वहां पर पहुंच पाए।
तो एक ज्योग्राफिकल बैरियर यहाँ पर आता है। बहुत से लोगों के साथ प्रॉब्लम फाइनेंशियल बैरियर की होती है। आप जब भी किसी न्याय के लिए आप कोर्ट कचहरी में जाते हैं तो लोग कहते हैं कि कोर्ट कचहरी के चक्कर में मत पड़ना, नहीं तो पूरी संपत्ति बर्बाद हो जाएगी। और होता भी यही है, आप जैसे ही कोर्ट में जाते हैं आपको एक कोर्ट फी वहाँ देना होगा, आपको एक एडवोकेट रखने होंगे, अच्छा वकील रखना है तो ज्यादा पैसा आपको पे करना है, वहाँ पर न जाने कितने डॉक्यूमेंट्स आपको परचेज करने हैं, रोजाना आना जाना और अपना काम को छोड़कर वहाँ पर पहुँचना, आपको अलग अलग लेवल पर कई तरीके का लॉस उठाना पड़ता है। तो फाइनेंशियल जिन लोगों के पास बैरियर है, जो लोग आर्थिक रूप में कमजोर है, वो ये सारा काम नहीं कर सकते। तो अगर वो चाहे भी तो न्याय उनके पास नहीं मिल पाता है, क्योंकि वो जानते हैं कि हमारे साथ अन्याय हुआ है, लेकिन वो अदालत में टिक ही नहीं पाएँगे, वहाँ जाएँगे ही नहीं, वह केस को फाइल ही नहीं करेंगे। तो फाइनेंशियल बैरियर की वजह से बहुत से लोगों को जस्टिस नहीं मिल पाता है। बहुत से लोगों को जस्टिस इसलिए नहीं मिल पाता है कि अदालतों में लिंग्विस्टिक बैरियर जो है वो बहुत ज्यादा हो जाती है, खासकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के लेवल पर, जहाँ पर यह देखा जाता है कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वह डोमिनेट करता है। जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह रहते हैं उनका ट्रांसलेशन जरूर हिंदी और अन्य भाषाओं हिंदी में कराने की कोशिश की जाती है, लेकिन इसके बावजूद वहाँ पर इंग्लिश में ही चूँकि सारा एक्टिविटीज होता है, तो कई बार जो वहाँ पर पीड़ित होता है जब वह पहुँचता है तो उसे मालूम भी नहीं चलता है कि क्या प्रोसीडिंग्स चल रही है, क्या बातें हो रही है, और वह अनक्लियर सा रहता है। और यह स्थिति एडवोकेट्स के लिए सबसे सूटेबल कंडीशन होता है कि उसके क्लाइंट्स को कुछ भी नहीं मालूम है और वह आसानी से मैनिपुलेट कर सकता है। तो एक बहुत बड़ी बाधा यहाँ पर वह लिंग्विस्टिक बैरियर की भी होती है। सोशल बैरियर भी एक बड़ा बैरियर यहाँ पर दिखाई देता है। सामाजिक बाधा का मतलब है कि जहाँ पर सोसाइटी वो वहाँ पर ऐसे लोगों को जस्टिस तक पहुँचने ही नहीं दे, कोर्ट तक पहुँचने ही नहीं दे। जैसे हमारे घरों में अगर महिलाएँ हैं तो वहाँ पर अगर उनके साथ कभी भी किसी तरीके का अन्याय होता है, ब्रुटैलिटी होती है, उनके ऊपर वायलेंस होता है, तो अमूमन देखा जाता है कि घर वाले उनको मनाते हैं, उनको कन्विंस करने की कोशिश करते हैं कि आपको जो है परेशान नहीं होना है, आपको अपने पति के साथ रहना है, भले ही वो बदतमीज हो, भले ही वो हिंसक प्रवृत्ति के हो, लेकिन आपको साथ में रहना है। कई बार इस तरीके की चीजें ऐसा अपीजमेंट शुरू कर देती हैं कि उनका जो राइट का वायलेशन है वो लगातार होता रहता है। तो सोसाइटी कई बार उनको नहीं जाने देती है। एस सी एस टी के एक्ट्स के केस में भी देखा गया कि बहुत से गाँव में अनुसूचित जातीय जनजातियों के पास यह हथियार तो है, लेकिन डर के कारण, गाँव वालों के डर के कारण वहाँ पर बोल दिया जाता है कि अगर इस गाँव से बाहर निकले तो फिर आप लोगों के साथ हर वक्त पुलिस प्रशासन तो नहीं रहने वाला है। इस डर की वजह से वहाँ पर ऐसे वनरेबल सेक्शंस जो हैं सोसाइटी की वो नहीं जा पाती। ये समाज की बाधा है, समाज द्वारा उत्पन्न किया गया दबाव है। तो ऐसी स्थिति में भी उनको यहाँ पर जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल पाता है। आज के समय में डिजिटल बैरियर भी क्रिएट हो रहा है। डिजिटल बैरियर इसलिए क्रिएट हो रहा है कि आजकल तेजी के साथ वह लाइव जो आ, या ऑनलाइन जो यहाँ पर कोर्ट चल रहा है, ई कोर्ट जिसे आप कहते हैं, अब हम उसकी तरफ भी मूव कर रहे हैं। अब उस चीज को वही लोग सही तरीके से समझ पाएंगे और वहां पर वह जिरह कर पाएंगे, अपना पक्ष रख पाएंगे, जो डिजिटल नेटवर्क, डिजिटल जो टेक्नोलॉजी है उससे फैमिलियर हो, उससे कंफर्टेबल हो। तो अभी हमारी सोसाइटी में बहुत बड़ी आबादी है जिसके पास डिजिटल लिटरेसी नहीं है। हाँ, वो यूट्यूब चलाना जानता है, फेसबुक चलाना जानता है और थोड़ा बहुत नेटफ्लिक्स, अमेजॉन, इन सारी चीज़ों को जनाना जानता है, लेकिन इसका मतलब नहीं है कि इससे उसके अंदर डिजिटल लिटरेसी आ गई। अगर एक डिजिटल पेमेंट करना हो, लोग यहाँ पर डरे रहते हैं। अगर यहाँ पर कोई एक फॉर्म भरना हो तो साइबर कैफे के सामने वहां भीड़ लगी रहती है। तो कई बार ये होता है कि हम डिजिटल जो है टेक्नोलॉजी को लेकर बहुत कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं। अब जब ये सब चीजें हैं हमारी सोसाइटी में, हमें मालूम है, और आर्टिकल 39 ए कहता है equal justice and free legal aid, तो फिर कैसे इक्वल जस्टिस होगा जब इतने लेयर पर बैरियर है? तो क्या गवर्नमेंट ने इसके लिए कुछ किया है? तो नो डाउट गवर्नमेंट ने इसके लिए किया है। पार्लियामेंट ने एक एक्ट बनाया हुआ था, पार्लियामेंट ने इसके लिए नालसा एक्ट, यानी यहां पर इन्होंने national legal service authority act 1987 यहां पर बनाया हुआ था और इसके थ्रू एक संगठन बनाया गया जिसका नाम रखा गया नालसा। ये नालसा जो है यहां पर, यह एक स्टैचुरी बॉडी है, यानी एक सांविधिक निकाय है जिसको लाया गया था। तो ये स्टेब्लिश किया गया था नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी के तहत। इसके जो पैट्रॉन हैं, इसके जो पैट्रॉन हैं यानी संरक्षक हैं, वह चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इसके पैट्रॉन होते हैं। ये सब क्वेश्चन आते हैं, ये ध्यान में रहना चाहिए। नालसा पर यूपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा गया था, पीसीएस में भी फैक्चुअल क्वेश्चन तो जरूर पूछे जा सकते हैं। अगर इसके कंपोजिशन की बात करें यहाँ पर, मतलब मेंबर्स की बात करें यहाँ पर, तो इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, इसके एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, तो यहां पर जो कार्यकारी इसके अध्यक्ष होते हैं, पैट्रॉन यानी संरक्षक कौन होता है? मुख्य न्यायाधीश भारत के, और कार्यकारी जो है यहां पर जो चेयरमैन होते हैं वह senior most of senior most जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होते हैं। ये इसके एग्जीक्यूटिव यहां पर चेयरमैन होते हैं। तीसरा, यहां पर अगर इनके बारे में बात किया जाए कि इनका ज्यूरिसडिक्शन क्या है, तो आइए देखते हैं इनका ज्यूरिसडिक्शन कहां कहां तक फैला हुआ। इनके ज्यूरिसडिक्शन की बात की जाए, क्षेत्राधिकार की बात की जाए, तो इनका जो क्षेत्राधिकार है उसमें विमेन, चिल्ड्रेन, किनके लिए ये काम करते हैं, किनको फ्री लीगल एड और यहां पर जो है लीगल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। Schedule caste and schedule tribes, victims of human trafficking, इन सब के लिए विक्टिम्स ऑफ ह्यूमन ट्रैफिकिंग, इन सब के लिए ये नालसा जो काम करता है इन सब के लिए काम करता है। इसी तरीके से इंडस्ट्रियल लेबर्स, इनके लिए औद्योगिक जो श्रमिक हैं उनके लिए काम करता है। यहां पर विक्टिम्स ऑफ फ्लड या डिजास्टर जितने भी हैं, विक्टिम्स ऑफ फ्लड, रायट्स, दंगे या डिजास्टर्स, अदर डिजास्टर जितने भी हैं, इन सब के लोगों को हेल्प इसके द्वारा किया जाता है। जो मॉब वायलेंस के शिकार होते हैं उनके लिए काम करता है। डिसेबल्ड पर्सन्स के लिए, इनके लिए काम करता है। और इसी तरीके से अरेस्टेड जो पर्सन हैं, गिरफ्तार जो लोग हैं, उनमें जो ऐसे लोग हैं जो कि जिन तक न्याय नहीं पहुंच पा रही है, उन सब का यहां पर काम होता है। तो पहले तो जुरिस्डिक्शन में इतने वनरेबल क्लासेस हैं जिनके लिए नालसा करता है। करता क्या है पहले यह भी समझिएगा। अगर रोल ऑफ नालसा की बात की जाए, न्यायपालिका नालसा की भूमिका, नालसा एक संगठन है, उन्नीस सौ सत्तासी में गठित किया गया था, संसद के द्वारा गठित किया गया था। संसद के द्वारा कानून बनाकर जिन संस्थाओं को गठित किया जाता है उन्हें statutory organisation, statutory body, statutory institutions कहते हैं, यानी सांविधिक निकाय कहते हैं। नालसा एक सांविधिक निकाय है जिनके बारे में संविधान के किसी अनुच्छेद में ही उल्लेख किया गया हो और संविधान के किसी अनुच्छेद द्वारा ही शक्ति दी गई हो, ऐसे निकायों को संवैधानिक निकाय या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कहते हैं। तो ये अंतर आपको समझ में आना होगा, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी और statutory body. Constitutional body constitution में मेंशन, स्टैच्यूटरी बॉडी पार्लियामेंट के एक्ट के द्वारा बनाया गया। तो ये जो नालसा है यह आर्टिकल 39 ए में कहीं भी मेंशन नहीं है, यह पार्लियामेंट ने बनाया है, इसलिए यह क्या है, स्टैच्यूटरी बॉडी है। इसका रोल क्या है, तो रोल यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट है कि यह अलग-अलग जगहों पर लीगल क्लिनिक ओपन करती है। लीगल क्लिनिक में वहां पर लीगल एजुकेशन दिया जाता है, लीगल लिटरेसी बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। तो providing legal education and creation of legal awareness, दूसरा इसका काम है, ये लोक अदालतों को प्रमोट करती है, लोक अदालतों को बढ़ावा देती है, टू प्रमोट लोक अदालत, लोक अदालतों को बढ़ावा देती है। प्रोवाइडिंग फ्री लीगल एड, यह निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराना, providing free legal aid aid निःशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराना इसका काम होता है, प्रोवाइडिंग फ्री लीगल एड। और ये वकील भी अपॉइंट करती है, जिन लोगों को वकील हायर करने में प्रॉब्लम आती है नालसा उनको क्या करती है, वहां पर वह मदद करती है। इसके अलावा यहां पर वह मध्यस्थता और सुलह केंद्रों को बढ़ावा देती है, यानी कि ये जो है इसका एक बड़ा काम होता है कि यहां पर मध्यस्थता जो है, मध्यस्थता को बढ़ावा जो है और सुलह, कि लोगों को अदालत जाना ही ना पड़े, ये काम भी जो है नालसा करती है कि अदालत के बाहर ही बैठकर क्यों ना बात कर लिया जाए। लोक अदालत ऐसा ही एक केंद्र, एक जगह होता है जहां पर आप अपने विवादों को अदालत में ले जाने की कोशिश नहीं करते, अदालत के बाहर ही आप उसको सेटल डाउन कर लेते हैं। तो ये काम यहाँ पर जो है वह नालसा का होता है। तो इससे ये समझ में आना चाहिए कि आखिर नालसा का जो रोल है वह कितना अहम है, कितना इंपॉर्टेंट है। नालसा के बारे में ये सारी चीजें आपको मालूम होनी चाहिए। क्लियर है यहाँ तक? चले आगे। अब आइए यहाँ पर हम लोग चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। हमारा जो अगला आर्टिकल है वह आर्टिकल 40 है, अनुच्छेद 40 है। अब थोड़ा पहले एक बार अनुच्छेद 40 को समझते हैं कि ये कहना क्या चाहता है। आर्टिकल 40 ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की बात करता है। ये ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत की बात करता है, यानी ग्राम पंचायतों के गठन की। अब देखिए क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में नगर पालिकाओं के गठन का प्रावधान किया गया है? ऑप्शन ए मूल अधिकार, ऑप्शन बी नीति निर्देशक तत्व, ऑप्शन, तो इस तरीके से उन्होंने वहां पर लिखा। तो ये पंचायतों के बारे में है, ये ध्यान रखिएगा, ग्राम पंचायतों के बारे में है, कोई नगर पालिका वगैरह के बारे में नहीं है। यह ग्राम पंचायतों के बारे में है। इसमें बोला गया गया है the state shall take steps to organise village panchayat. राज्य का काम होगा ऐसा कदम उठाए कि ग्राम पंचायतों का गठन किया जाए और endow them with such powers and authority as may be necessary to enable them to function as unit of self government. यानी आर्टिकल 42 बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर बोल रहा है, स्टेट न केवल विलेज पंचायत को एस्टेब्लिश करे बल्कि उनको यूनिट्स ऑफ सेल्फ गवर्नमेंट के रूप में, स्थानीय स्वशासन के रूप में उनको यहां पर देखे। क्या इन दोनों में कोई अंतर है? क्या यहां पर इसका कोई बहुत इंपॉर्टेंट सा मीनिंग निकल के आता है? तो बिल्कुल यहां पर थोड़ा सा ब्रीफ में इस चीज को हम समझते हैं। तो एक तरफ इसमें बोला गया है कि पंचायतों का गठन राज्य के द्वारा क्या किया जाएगा, ग्राम पंचायतों का गठन किया जाएगा। पहली चीज तो ये बोला गया है। और दूसरा क्या बोला गया है, कि इन्हें जो है वह सेल्फ गवर्नेंस यानी सेल्फ गवर्नेंस स्वशासन की इकाई के रूप में स्टेब्लिश करना है। इनका फंक्शन ऐसा हो कि यह स्वशासन की इकाई के रूप में यहां पर देखे जाए। तो आर्टिकल 40 जो है वह दो इन महत्वपूर्ण चीजों को लेकर आता है। अब यहां पर जो हमें समझने वाली बात है वो क्या है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक बड़ा डिबेट चला। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक तरफ यहां पर देखा जा रहा था कि गांधी जी थे, गांधी जी का कहना क्या था और डॉक्टर अंबेडकर का क्या कहना था, थोड़ा सा यहां पर हम समझते हैं। गांधी जी का कहना क्या था, उनका कहना था कि पावर शुड बी डिसेंट्रलाइज्ड, शक्ति क्या होनी चाहिए, शक्ति का विकेंद्रीकरण होना चाहिए। इनका मानना था कि power is equal to violence, शक्ति जो है हिंसा का रूप होती है और शक्ति अगर किसी इंसान में या संस्था में बढ़ती जाए तो हिंसा के प्रयोग की संभावना भी क्या होनी चाहिए, होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो गांधी जी का मानना था कि जितनी ताकत किसी में होती जाएगी केंद्रित, हिंसा के प्रयोग की संभावनाएं उतनी बढ़ती जाएंगी। इसलिए गांधी जी राज्य जैसी संस्था के धुर विरोधी थे। उनका मानना था कि राज्य के पास पावर बहुत ज्यादा होता है और यह हिंसा का प्रयोग करना शुरू कर देती है संगठित रूप में, और यह गलत है। तो गांधी जी शक्ति के विकेंद्रीकरण का बात करते थे। गांधी जी के पास दो विकल्प थे। एक गांधी जी का विकल्प था जो आदर्श उनका राज्य था, यानी आइडियल स्टेट, वो कैसा सरकार कैसा राज्य चाहते थे, और एक प्रैक्टिकल स्टेट की व्यवहारिक स्तर पर क्या संभव है। गांधी जी का कहना था कि आइडियल स्टेट उनके अनुसार से राम राज्य है। ये राम राज्य क्या था? तो गांधी जी राम राज्य को स्वराज्य के रूप में डिफाइन करते हैं। उन्होंने किताब भी लिखी हिंद स्वराज। और हिंद स्वराज यानी स्वराज का मतलब क्या है? स्व मतलब सेल्फ और राज मतलब रूल, यानी सेल्फ रूल। गांधी जी का मानना था कि कोई हमारे ऊपर रूल नहीं करना चाहिए, हमारे ऊपर हमारा रूल होना चाहिए। हम इतने अवेयर हो, इतने ड्यूटी बाउंड हो, इतने समझदार हो कि हम अपने आप को कंट्रोल कर सके, हम नियमों का खुद पालन कर सके, कोई नियम हमें न बनाए, बल्कि हम नैतिक नियमों को खुद अच्छे तरीके से जानें। तो स्वराज यानी राम राज्य, यहां सेल्फ रूल की बात की जाती है, यानी कोई राज्य की जरूरत नहीं। तो राम राज्य में राज्य जैसी संस्था होती ही नहीं है, स्टेट की कोई जरूरत नहीं होती है, यह आइडियल स्टेट यहां पर है। लेकिन आइडियल जो यह सिस्टम इन्होंने बताया कि स्टेट एग्जिस्ट नहीं करेगा और लोग सेल्फ रूल करेंगे, कोई बाहर का कानून की जरूरत नहीं पड़ेगी, ये फिलहाल आज की सोसाइटी में तो नियर टू इम्पॉसिबल है और फ्यूचर की सोसाइटी में भी नहीं दिख रहा है कि ऐसा पॉसिबल है। यानी गांधी जी का वह आदर्श कि कोई ऐसा दिन आएगा जब सभी लोग वहां पर क्या हो जाएंगे, सभी लोग नैतिक हो जाएंगे, सभी लोग समझदार हो जाएंगे, तब कभी वो रामराज आएगा। और वो पॉसिबल ही नहीं है कि सारे के सारे लोग नैतिक वहां पर आचरण करना शुरू करें।
व्यवहारिक राज्य की अगर बात करें, प्रैक्टिकल स्टेट की बात करें, तो गांधी जी ने कहा कि चलो ठीक है, राम राज्य नहीं आएगा तो पंचायती राज यहां पर लाया जाए। इन्होंने कहा गांव जो है विलेज रिपब्लिक, इन्होंने ग्राम गणराज्य का कंसेप्ट दिया। किसने? गांधी जी ने विलेज रिपब्लिक का कंसेप्ट दिया। इन्होंने कहा कि गांव एक रिपब्लिक के रूप में है जो अपनी जरूरतें खुद पूरी कर सकता है। तो यहां पर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में ये ग्राम गणराज्य का कंसेप्ट आया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके काफी बड़े समर्थक थे और उनका यह मानना था कि विलेज रिपब्लिक जो है, विलेज को as a unit of governance बनाया जाए, यानी गांव वह शासन की इकाई के रूप में देखे जाएं और इनको आत्मनिर्भर बनाया जाए, शासन की इकाई के रूप में यहां पर बनाया जाए। अब गांधी जी के विचारों पर आधारित पंचायती राज वह ग्राम गणराज्य की कल्पना करता है कि गांव जो है यहां पर सारी चीजों को वो करे। गांधी जी का कहना क्या था? उनका कहना था एक गांव को उतनी ताकत दे दो जितना कि वह कर सकता है। मतलब गांव जो अपने दम पर कर सकता है वो सब कुछ उसे करने तो अगर वह कृषि और अगर वहां छोटे उद्योग, अगर सिंचाई की व्यवस्था वह स्वयं कर सकता है तो ये काम उस गांव पंचायत को दे दो। केवल वे काम जो गांव ग्राम पंचायत नहीं कर पाती है उसको अगले स्तर पर खंड पंचायत यानी तालुका जिसे वो कहते हैं कि तालुका को वो काम दे दो। वो कहते हैं तालुका जो काम न कर पाए केवल वही काम जिले स्तर पर जिला पंचायत को वहां पर दो। उन्होंने कहा कि जो काम जिला कर सकती है वो करे, जो नहीं कर सकती है वो राज्य के स्तर पर राज्य पंचायत को दे दो, और जो यहां पर वह राज्य न कर पाए, राज्य पंचायत मतलब राज्य सरकार, और जो वह काम न कर पाए वह राष्ट्रीय सरकार को दो। तो अगर आप देखेंगे शक्तियों का जो प्रवाह है, फ्लो ऑफ पावर है, वह ऊपर से नीचे नहीं है, नीचे से ऊपर यहां पर आपको दिखाई देगा। तो जो फ्लो ऑफ पावर है वह यहां पर है। तो सबसे बड़ा केंद्र कौन है? यहां पर इकाइयां हैं। ये तो किसका कहना था? गांव है। इसका कहना था गांधी जी का कहना था। अंबेडकर जी का क्या कहना था? अंबेडकर जी का कहना था कि ये सुपर फ्लॉप मॉडल है। इनका क्या कहना था? इनका कहना था कि गांव जो है, गांव नहीं, गांव नहीं व्यक्ति शासन की इकाई होनी चाहिए। आप जो है व्यक्तियों पर बल दीजिए, उनको लेकर आइए लोकतंत्र में, चुनाव करवाइए, व्यक्ति आए और वो अपना जो है यहां पर करें। तो व्यक्ति इकाई के रूप में यहां पर होना चाहिए। गांव क्यों नहीं होना चाहिए? तो विलेज, why not village? तो उनका कहना था विलेज इसलिए नहीं होना चाहिए कि ये जो है सेंटर ऑफ इग्नोरेंस है। हमारे गांव वह अज्ञानता के केंद्र हैं। हमारे गांव में कम्युनलिज्म है, हमारे गांव में लोकल लोकलिज्म है, स्थानीयतावाद है। यहाँ जाति और संप्रदाय की जाति और सांप्रदायिक भावनाएं जो हैं वह बहुत ज्यादा है। सांप्रदायिक भावनाएं जो हैं वह केंद्रित हैं। गांव किस रूप में आप देखते हैं? आज अभी अगर आप बाहर भारत के गांवों को खोजिए तो आपको वहां पर मिलेगा कि कोई जो है वहां क्षत्रियों का गांव है, वह यादवों का गांव है, वह मौर्या का, वो ब्राह्मणों का, वो इनका, बनिया, अलग अलग जाति के आधार पर, मुस्लिम टोला, हिंदू टोला, तो अलग अलग वहां पर कम्युनिटी के हिसाब से विलेजेस हमको दिखाई देते हैं और इसलिए वहां वो सेंस प्रिवेल करता है, वो कम्युनलिज्म का सेंस प्रिवेल करता है, वो कास्टिज्म का सेंस। और अगर हमने वहां पर पावर सेंट्रलाइज्ड कर दिया, हमने पावर उनको दे दिया, गांवों को दे दिया, तो गांव में सभी लोगों का सिचुएशन इक्वल नहीं है, क्योंकि वो फ्यूडल एक मेंटेलिटी वहां पर दिखाई देगी। तो उनका कहना था कि गांव अगर ताकतवर होगा तो गांव नहीं बल्कि वो जातियां, वह डोमिनेंट कास्ट वहां पर ताकतवर होंगे जो लंबे समय से उस गांव में अपना प्रभाव बनाए रखे हुए हैं। तो उनका कहना था कि ये जो विलेज रिपब्लिक का कंसेप्ट है ये मेरे समझ से परे है, इससे तो हम जातिवाद को और सांप्रदायिकता को मजबूती देंगे। उन्होंने कहा सिंपल चुनाव करवाइए और व्यक्तियों के रूप में जो है यहां पर वह प्रतिनिधि संसद में और विधानसभाओं में जाएं, हम विलेज पंचायत में विश्वास नहीं रखते। लेकिन इसके बावजूद यहां पर जो है आर्टिकल 40 को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया। अनुच्छेद 40 जब लाया जा रहा था उसका भी अपना एक अलग तरीके का बैकग्राउंड था। शुरुआत में जब 46 से संविधान सभा में संविधान बनना शुरू हुआ, 1948 तक की स्थिति ये थी कि अनुच्छेद 40 में ग्राम पंचायत के बारे में कोई उल्लेख नहीं किया गया था, यह अनुच्छेद था ही नहीं। इसी बीच के संथानम संविधान सभा में बड़े एक्टिव मेंबर थे के संथानम, उन्होंने प्रपोजल रखा कि गांधी जी के विलेज रिपब्लिक को क्यों ना इंट्रोड्यूस किया जाए। तो के संथानम के प्रस्ताव के आधार पर ही डीपीएसपी में वह ग्राम पंचायतों के गठन की बात यहां पर की गई। क्लियर है यहां तक? तो ये था हमारा ग्राम पंचायत का क्या यहां पर मतलब है। अब आइए अगले आर्टिकल की तरफ हम लोग मूव करते हैं। अनुच्छेद 41 जो हमसे कहता है पहले उसको हम समझते हैं। यह हमें अधिकार देता है, right to work, to education and to public assistance in certain cases. तो यह हमें अब ये समझने वाली चीज है कि ये अधिकार है, और ये अधिकार कैसा है? सामाजिक आर्थिक अधिकार। डीपीएसपी भी अधिकार ही है, मूल अधिकार वह नागरिक राजनीतिक अधिकार है और निदेशक तत्व तो सामाजिक आर्थिक अधिकार है। तो यहां पर काम का अधिकार, शिक्षा का अधिकार और लोक सहायता पाने का अधिकार बोला गया है। थोड़ा इस आर्टिकल को और डिटेल में देखते हैं। The state shall within the limits of its economic capacity, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अपनी क्षमताओं के अंदर, क्योंकि राज्य जो है उसकी भी अपनी एक इकोनॉमिक कैपेसिटी है, and development, within the limits of its economic capacity and development make effective provision for securing the right to work, to education and to public assistance in case of unemployment, old age, old age, sickness and disablement and in other cases of undeserved want. तो यहां पर इनका जो कहना है आर्टिकल 41 में, इनका कहना है कि राज्य अपनी आर्थिक सामर्थ्य और विकास की सीमाओं के भीतर काम पाने के, शिक्षा पाने के और बेकारी, बुढ़ापा, बीमारी और निशक्तता तथा अन्य अनहर अभाव की दशाओं में लोक सहायता पाने के अधिकार को प्राप्त कराने का प्रभावी उपबंध करता है। क्लियर है? तो आर्टिकल 41 की अगर हम लोग बात यहाँ पर कर रहे हैं तो आर्टिकल 41 क्या क्या बोलता है? Right to education, right to work. पहली चीज क्या है? राइट टू वर्क यानी काम के अधिकार की बात की गई। दूसरा राइट टू एजुकेशन यानी शिक्षा के अधिकार की बात की गई है। और तीसरा पब्लिक असिस्टेंस यानी लोक सहायता पाने की बात की गई। अब यहाँ पर थोड़ा सा ब्रीफ में इसको समझते हैं। राइट टू वर्क की अगर बात की जाए, काम का अधिकार, तो क्या काम का अधिकार वह अभी तक लोगों को मिल पाया है? तो अगर इसकी बात की जाए तो अगर हम पहले देखें तो हमारे यहाँ पर जो फर्स्ट फेज था राइट टू वर्क को लेकर, तो शुरुआत में यहाँ पर इन बिगनिंग जो है, प्रारंभ में हम ये देखते थे कि हमारे यहाँ नीड बेस्ड अप्रोच काम करता था। नीड बेस्ड अप्रोच जो है काम करता था। नीड बेस्ड अप्रोच का मतलब क्या है? नीड बेस्ड अप्रोच का मतलब है कि भाई काम क्यों चाहिए आपको, जरूरत क्या है आपकी, भोजन ना, तो काम के बदले अनाज, यानी आप काम कीजिए हम आपको अनाज दे देंगे। तो यहाँ इनिशियल फेज में नीड बेस्ड जो है वह अप्रोच था राइट टू वर्क को लेकर कि आपकी बस जरूरतें पूरी हो जाए। स्टेट जो है वह जॉब सप्लाई करती थी, यानी आपूर्ति, जब जॉब है तो दे दिया, नहीं है तो नहीं दिया। लेकिन 90 के डिकेड के बाद भारत में अब यह मुद्दा बड़ा ही चर्चा में आना शुरू हो गया कि हमें अब राइट टू वर्क जो है वह नीड के रूप में नहीं चाहिए, हमें क्वालिटेटिव जॉब चाहिए, हमें गुड जॉब चाहिए। तो आफ्टर 90 जो है यहाँ पर अलग-अलग तरीके की डिमांड चल रही है। 1990 के बाद डिमांड क्या चल रही है? कहा जा रहा है पहला और सबसे महत्वपूर्ण चीज यहाँ पर है कि अब यह डिमांड बेस्ड या राइट बेस्ड अप्रोच यहाँ पर देखा जा रहा है। नीड नहीं, ये हमारा अधिकार है, ये कोई सिंपैथी नहीं है, ये कोई वेलफेयर आप नहीं कर रहे हैं, आप स्टेट हो, हमने आपको चुना है, तो अब नागरिक सीधे बोल रहे हैं हमें काम चाहिए, हमें रोजगार चाहिए। तो राइट बेस्ड अप्रोच यहाँ पर काम करता हुआ दिखाई देगा, या डिमांड बेस्ड, अब मांग की जाती है नागरिकों के द्वारा कि हमें काम चाहिए, ये मांग देखी जा रही है। आपने देखा होगा इधर भी तो बहुत से ऐसे आ, सोशल मीडिया पर चीजें सर्कुलेट हुई कि लोगों ने कहा हमें हमारी बेरोजगारी खत्म करो, हमें रोजगार दो, रोजगार दो। तो ये क्या है? एक तरीके का प्रेशर टैक्टिस है सरकारों पर। तो right based, demand based approach यहाँ पर इसको लेकर आया।
दूसरा और जो सबसे महत्वपूर्ण चीज यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि अब यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि हमें जो है वह जॉब बेटर फॉर्म में होना चाहिए, यानी गुड जॉब चाहिए। हमें केवल जॉब नहीं चाहिए, अब हमें गुड जॉब चाहिए। और गुड जॉब का मतलब क्या है? हमें सूटेबल जॉब चाहिए। सूटेबल का मतलब है कि हम बिहार में नवादा में रहते हैं और हम जाकर बंबई में काम करें तो ये हमारे लिए सूटेबल नहीं है। हमें हमारे घर के पास काम चाहिए, उपयुक्त काम चाहिए, उपयुक्त रोजगार चाहिए, अपने अनुसार रोजगार चाहिए। यहाँ पर सूटेबल जॉब जब तक नहीं मिलेगा, डिग्निफाइड जॉब चाहिए कि यहाँ पर ऐसा ना हो कि हम काम कर रहे हैं और हमारे मालिक हमको वहाँ कभी भी फायर कर दे रहे हैं, कभी भी मार पीट रहे हैं। हमारा भी सम्मान होना चाहिए, डिग्निफाइड जॉब वहाँ पर होना चाहिए। गुड जॉब का मतलब है कि जहाँ पर वह हमारा वर्थ हो, लिविंग वेजेस वहाँ पर मिलते हो, अच्छा वहाँ पर हमारा ग्रोथ हो, तो वहाँ पर जहाँ ग्रोथ ज्यादा अच्छा हो वो जॉब हमें चाहिए। हम जिससे एक डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है अपना मेंटेन कर सकें, हमें अब वो जॉब चाहिए। हमें आज के समय में जॉब कैसा चाहिए? हमें job according to our skill चाहिए। हमें यहाँ पर job according to our skill, हमारे जो है जो स्किल है, हमारे कौशल के अनुरूप रोजगार चाहिए। मेरा बच यहाँ पर जो हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा पौध रहा है ट्रेडिशनल सोसाइटी में, हमारी सोसाइटी में ऐसा नहीं है कि लोगों के पास स्किल नहीं था। आज क्या कहते हैं आप लोग? अनस्किल्ड पॉपुलेशन, अनस्किल्ड पॉपुलेशन एक टैबू है, एक स्टीरियोटाइप इमेज इंडियन की बनाई गई है कि they are unskilled और इसलिए बाहर के स्किल्ड लोग यहाँ पर कंपनी लेकर पहुँच गए। वी आर वेरी स्किल्ड, हम बहुत कुशल हैं, बस हमने अपने आप को मार्केट से नहीं जोड़ा, हमने अपने आप को इनोवेशन से नहीं जोड़ा, हम स्टैटिक हो गए, हम इनर्शिया की स्थिति में आ गए और जरूरत इस चीज की है कि उसे तोड़ा जाए। जैसे हमारे यहाँ पर शेड्यूल कास्ट और मुस्लिम कम्युनिटी में बहुत बड़ी संख्या में लोग ऐसे हैं जो कि लेदर इंडस्ट्री से जुड़े हुए थे। आगरा या कानपुर में लेदर इंडस्ट्री का हब था और पूरे भारत में लेदर इंडस्ट्री का हब था। छोटी-छोटी मोची की दुकानें हुआ करती थी और वहाँ पर चप्पल जूते सारी चीजें बनती थी। उनको अगर हम ट्रेंड करते, अगर हम उनका वैल्यू एडिशन करते, हम अगर उन्हें मार्केट तक ले जाते, तो शायद आज जो है हम लेदर इंडस्ट्री में दुनिया को लीड कर रहे होते। हमारे अंदर ये कैपेबिलिटी थी कि हम दुनिया को लेदर इंडस्ट्री, क्योंकि ये हम नेचुरल, हमारे अंदर ये जो है स्किल था, ये नेचुरल बहुत सालों साल से जो है, सैकड़ों सालों से ये स्किल हम लोग अपने अंदर लेकर चल रहे थे। इसी तरीके से हमारे यहाँ महिलाएँ हुई या मुस्लिम बुनकर हुए या अन्य जो है ट्राइबल्स हुए, इनके यहाँ आप जाएँगे देखेंगे इनकी वीविंग जो स्किल, वीविंग जो इंडस्ट्री थी हमारी, बुनकर उद्योग बहुत बड़ा उद्योग था, टेक्सटाइल इंडस्ट्री इंडिया की बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, लेकिन हमने इसमें इनोवेशन नहीं लाया, हमने इसमें किसी तरीके का वह डिजाइनिंग पर, रिसर्च पर किसी तरीके का इन्वेस्टमेंट नहीं किया और इस वजह से हम पिछड़ते गए।
आज पूरी दुनिया की लेदर इंडस्ट्री भारत बन सकता है, आज पूरी दुनिया की टेक्सटाइल हब जो है वह पूरी दुनिया में वह भारत बन सकता है। ये भारत के पास यहां पर स्किल है, लेकिन job according to our skill के लिए हमें करना क्या होगा, हमारे स्किल को डेवलपमेंट करना होगा। तो यहां पर हमें यह भी देखना है कि स्किल डेवलपमेंट जो स्कीम्स हैं वो यहां पर स्किल डेवलपमेंट ये भी होने चाहिए। दूसरी चीज है जो यहां पर बोला गया है कि आप जो इस वक्त सबसे ज्यादा इंफेसिस किया जा रहा है कि जॉब यहां पर जो जॉब सीकर हैं वो आपको बनने की जरूरत नहीं है। जो गवर्नमेंट का कहना है जॉब सीकर नहीं, आप जॉब प्रोवाइडर बनिए, not job seeker but job provider. रोजगार प्रदाता बनने की कोशिश यहां पर करनी चाहिए। तो अगर देखेंगे तो हमारे यहाँ कोशिशें भी इस तरीके की हो रही हैं, जैसे राइट बेस्ड अप्रोच जब से आया है तो मनरेगा एक legal right, right to work को पहली बार कानूनी अधिकार, गारंटेड राइट है। मनरेगा संसद के कानून के द्वारा बनाया गया एक विधिक अधिकार है जो आपको गारंटी देता है कि न्यूनतम संख्या में इतने दिन आपको काम मिलना ही मिलना है, अगर नहीं मिलता है तो आप इसके खिलाफ कोर्ट में जा सकते हैं। यह एक लीगल राइट आपका है। यहां पर सरकार वह गुड जॉब के लिए कोशिश कर रही है। नेशनल लाइवलीहुड मिशन, राष्ट्रीय आजीविका जो national livelihood mission, national rural livelihood mission, ये अर्बन रूरल दोनों चल रहा है। तो ये गुड जॉब का एक सेल्फ हेल्प ग्रुप यहां पर चलाए जा रहे हैं, सेल्फ हेल्प ग्रुप चलाए जा रहे हैं। इनका कोशिश है कि यहां पर अच्छे तरीके से जॉब आए। यहां पर हुनर हिमायत जैसी स्कीम्स, उस्ताद जैसी स्कीम्स, ये इसी तरीके की स्कीम है जो हमारे स्किल को इन्हेंस करने की कोशिश कर रही है। ये रोजगार देने वाली स्कीम्स हैं। यहाँ पर जॉब प्रोवाइडर हमें बनाने की बात की जा रही है। तो स्टार्टअप का नाम आपने सुना है, या आपने स्टैंडअप का नाम सुना है, आपने मुद्रा का नाम सुना है, ये सारे स्कीम्स इसीलिए लाए जा रहे हैं जिससे कि हम आने वाली पीढ़ियां वह जॉब प्रोवाइडर के रूप में बन सके, अपने आप को देख सकें, जॉब सीकर के रूप में न केवल कंफाइंड करें। तो राइट टू वर्क जो है वो हमारे यहाँ क्या है, वह धीरे धीरे स्टेब्लिश किया गया है। अगर राइट टू एजुकेशन की बात करें कि क्या हमारे यहाँ राइट टू एजुकेशन जो है निदेशक तत्वों में लिखा तो गया है, लेकिन यहां पर क्या यह आज देखा जा रहा है? तो बिल्कुल देखा जा रहा है। पहले हमारे यहाँ जो एजुकेशन को लेकर पर्सपेक्टिव था वह class centric education, infrastructure centric infra जो एजुकेशन था, या फिर जो है हम क्वांटिटी बेस्ड जो है एजुकेशनल सिस्टम के बारे में देखते थे। हम जब भी शिक्षण व्यवस्था, शिक्षण संस्था को समझते थे तो हम क्लासरूम के अनुसार वहां पर इनरोलमेंट कितने लोग आ रहे हैं इनके अनुसार देखते थे, यानी नंबर, हम वहां नंबर देखते थे, हम इंफ्रास्ट्रक्चर देखते थे। कल तक हमारा फोकस इस चीज पे रहता था, लेकिन आज यह देखा जा रहा है कि अब राइट टू एजुकेशन जो है वह मेन स्ट्रीम में आता जा रहा है, क्वालिटी एजुकेशन के रूप में देखा जा रहा है। तो आपने सुना होगा कि नई एजुकेशन पॉलिसी आई हुई है, नई शिक्षा नीति आई हुई है। एक बार जरूर से पढ़िएगा कि नई शिक्षा नीति जो है वो क्या कह रही है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी। तो आज यह जो है राइट टू जो एजुकेशन है इसको वेल एस्टेब्लिश किया गया है। 6 से 14 वर्ष के बच्चों की पढ़ाई लिखाई तो वह अनुच्छेद 21 ए के तहत मूल अधिकार बना दी गई, और बाकी सभी राइट टू एजुकेशन यहां पर अनुच्छेद 41 में यह सबके लिए है, केवल 6 से 14 साल के बच्चों के लिए नहीं है। हम ये बता रहे हैं कि इसका महत्व कैसे कैसे समय के साथ बढ़ा है कि 6 से 14 साल के बच्चे को तो वहां पर मूल अधिकार ही बना दिया गया है, और अन्य लोगों के लिए जैसे प्रौढ़ शिक्षा के तमाम कार्यक्रम भारत सरकार द्वारा चलाए जाते हैं, डिसेबल्ड पर्सन्स के लिए वह अलग तरीके के स्पेशल एजुकेशन प्रोग्राम भारत सरकार द्वारा, राज्य सरकारों द्वारा चलाए जा रहे हैं। तो राइट टू एजुकेशन यहां पर कैसे स्टेब्लिश हो रहा है। पब्लिक असिस्टेंस की अगर हम बात करें तो यह सर्टेन केसेस में पब्लिक असिस्टेंस की यहां पर बात की गई है। यहां पर जब हमने कहा कि पब्लिक असिस्टेंस किन किन दशाओं में बोला गया है, तो यहां पर आपने देखा कि यहां बोला गया है कि बेरोजगारी की स्थिति में, बेरोजगारी की स्थिति में, इसके साथ साथ यहां पर क्या है, unemployment, old age, sickness and disablement. तो बेरोजगारी, वृद्धावस्था, बीमारी और निःशक्तता, ऐसी स्थितियों में सरकार सहायता देगी। जैसे बेरोजगारी भत्ता आपने सुना होगा दिया जाता है, वृद्धावस्था में होम एज जो ओल्ड एज होम बनाए जाते हैं, बीमारी की स्थिति में आपने प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना का भी सुना होगा। भारत सरकार इस तरीके से, राज्य सरकार इस तरीके से काम करती है। डिसेबल्ड लोगों को कई चीजें प्रोवाइड की जाती हैं। कई बार आपने देखा होगा कि उनको वहां पर प्रोवाइड कर दिया जाता है ट्राईसाइकिल वगैरह और बाकी हाउसिंग लोन वगैरह, बहुत सी चीजें वहां पर उनको की जाती हैं। तो आर्टिकल 41 यह, यह राइट्स की बात करता है, अलग-अलग तरीके के राइट्स यहां पर प्रोवाइड करने की बात करता है। अब जो प्रॉब्लम है वो है आर्टिकल 42, अनुच्छेद 42 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 42 क्या कहता है? अनुच्छेद 42 बहुत सिंपल है। जब आर्टिकल 41 आपने पढ़ लिया तो क्या बोला गया है? राइट टू वर्क, आपको काम का अधिकार है। आर्टिकल 42 इसी चीज को जस्टिफाइड करता है, provision for just and human conditions of work and maternity relief. दो चीजें यहां पर हैं। पहली चीज बोली गई है कि स्टेट का यह काम होगा कि वह जस्ट और ह्यूमन कंडीशन ऑफ वर्क बनाएगा। काम का अधिकार केवल जरूरी नहीं है, बल्कि आपके लिए न्यायपूर्ण और मानवोचित यहां पर काम की दशाएं भी होनी चाहिए। और दूसरा, मैटरनिटी रिलीफ यानी मातृत्व जो है वह सुविधा भी होनी चाहिए। तो आर्टिकल 42 यहां पर दो चीजें लेकर आता है, just and human human condition of work. तो यहां पर काम की न्यायपूर्ण और मानवोचित दशाओं की बात करता है। और दूसरा यहां पर क्या बोलता है, दूसरा मैटरनिटी रिलीफ, रिलीफ। तो यहां पर वह काम की न्यायपूर्ण और मानवोचित दशा की बात करता है, न्यायपूर्ण और मानवोचित दशा की बात करता है। और यहां पर बोला गया है मातृत्व सुविधा, मैटरनिटी रिलीफ की बात की गई है, मातृत्व सुविधा की बात की गई है। अब देखिए यहां पर just and human condition, royal commission की रिपोर्ट ने ब्रिटेन के इंडस्ट्रियलाइजेशन पर एक बड़ा खुलासा किया था। जब ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हुआ तो बोला गया कि वहां 18-18 घंटे मजदूरों को फैक्ट्रियों में काम कराया जाता था। आप इमेजिन कर सकते हैं 18 घंटे, 24 घंटों में 18 घंटे, यानी 6 घंटे सोने के लिए भी नहीं है, 18 घंटे उनसे काम कराया जाता था। बताया जाता था कि वहां वेजेस बहुत कम मिलते थे और साथ ही साथ उन्हें छुट्टियां भी नहीं मिलती थी, और अगर छुट्टियों की बात कोई करता था उसे कभी भी फायर किया जा सकता था, कोई नियम कायदा वहां पर नहीं होता था, वेंटिलेशन की सुविधा नहीं होती थी जहां पर वो काम करते थे, गंदगी बहुत ज्यादा होती थी। ऐसे सिचुएशन में वहां पर लोगों को काम करना पड़ता था। जब देश आजाद हुआ तो हमने राज्य से कहा कि हम नहीं चाहते हैं कि हमारे मजदूर जहां पर भी काम करें वहां कम से कम एनवायरनमेंट तो ठीक ठाक हो। इसके लिए 1948 में ही हमने एक एक्ट भी बनाया हुआ था, फैक्ट्री एक्ट, कारखाना अधिनियम, फैक्ट्री एक्ट, जो कि काम के घंटों को भी तय करता है, अवकाश की भी बात करता है। तो फैक्ट्री एक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से हमने कंपनी एक्ट भी बनाया हुआ, कंपनी एक्ट भी हमने यहां पर बनाया हुआ है। अब बात आती है मैटरनिटी रिलीफ की। मातृत्व सुविधा का मतलब क्या है? हमारे यहां पर यह देखा जाता है कि जो मां है वह सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती हैं। और मां महत्वपूर्ण क्यों मानी जाती हैं? केवल इसलिए नहीं कि बच्चे को जन्म दे रही हैं, बल्कि इसलिए कि जो बच्चा उनका आने वाला है वह केवल बच्चा उनका नहीं है, वह बच्चा इस देश का है और इस देश का भविष्य है। यानी अगर मां एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दे रही है, लड़का या लड़की को, तो स्वस्थ भारत की नींव वहीं पर रख दी जा रही है। लेकिन अगर एक बीमार लड़का लड़की मां के जरिए आ रहे हैं तो बीमार भारत की भी तस्वीर आ जाएगी। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए अपने मां का ख्याल रखना। ऐसी सभी माताएं जो यहां पर वह भारत के भविष्य का आधार दे रही हैं हमें, हम उनके स्वास्थ्य को कैसे बेहतर करें, उनके मैटरनिटी को कैसे हम ज्यादा से ज्यादा रिलीफ पहुंचाएं।
आपको मालूम होना चाहिए कि एक समय था भारत में मातृत्व मृत्यु दर बहुत बड़ी संख्या में होता था, यानी मदर मॉर्टेलिटी रेट यहां पर बहुत ज्यादा होता था। कहा जाता है कि प्रेगनेंसी के ड्यूरेशन में वेट गेनिंग ज्यादा होनी चाहिए, वेट आपका ज्यादा गेन होना चाहिए, आपका हीमोग्लोबिन वो अच्छे खासे लेवल पर होना चाहिए। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ बहुत सी माताएं ऐसी हैं जिनका हीमोग्लोबिन 10 और उसके नीचे भी देखा गया है, और बहुत सी माताएं ऐसी हैं जो वेट गेन करने में कैपेबल नहीं होती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। और इससे केवल कॉम्प्लिकेशन नहीं आते हैं बॉडी में, बल्कि इससे जो बच्चा जन्म लेता है कई बार वह स्टनिंग का शिकार होता है, वह छोटे कद का रह जाता है, कई बार वह बीमार ज्यादा, वल्नरेबिलिटी ऑफ सिकनेस उसकी बहुत ज्यादा रहती है। कई बार यह देखा जाता है कि वह वहां पर मानसिक रूप में बहुत ही ज्यादा कंसंट्रेटेड नहीं रह पाता है। क्यों? क्योंकि वह न्यूट्रिशंस जो डिफिशियंसी उसकी बॉडी में रही है ड्यूरिंग जो वह वोम्ब में यानी गर्भ में जब तक वो रहा, अगर उसी दौरान उसका विकास नहीं हो पाया तो बच्चा वहां पर वह मैच्योर रूप में जन्म नहीं लेगा। इसलिए अगर देश के, समाज के भविष्य के बारे में हमें चिंता करनी है तो हमें चिंता करनी होगी अपनी माताओं की। और इसीलिए बोला जाता है कि अगर आप ये जानते हैं, अगर डेवलपमेंट इनजेंडर्ड नहीं है तो डेवलपमेंट इंडेंजर्ड है। एक बार एक निबंध भी आया हुआ था कि अगर विकास जो है लैंगिक रूप में उचित नहीं है तो ऐसा विकास संकटग्रस्त विकास होगा। अगर हम अपनी माताओं को ध्यान नहीं देंगे और डेवलपमेंट करते रहेंगे तो डेवलपमेंट आना ही नहीं है, उसकी वजह हमने ये बताया। इसीलिए हमारे यहाँ पर माताओं को अलग-अलग सुविधा दी जाती है। जैसे पहले हमारे यहाँ दाई लोग जो हैं वो, अ, घरों में जो है बच्चे जन्म क-, करने की जो प्रक्रिया होती थी दाई के द्वारा कराया जाता था। प्रॉब्लम ये होती थी कि दाई भी स्किल्ड थी, मतलब अपने तरीके से एक्सपीरियंस थी, स्किल्ड की जगह एक्सपीरियंस्ड कहा जाए, बहुत से बच्चों को उन्होंने पैदा कराया, लेकिन वह हाइजेनिक बहुत ज्यादा नहीं हुआ करती थी। गांव में वहां पर कई जगहों पर देखा जाता था कि वह इन्फेक्शन और बाकी चीजें, बहुत सी माताओं का की मृत्यु इसलिए हो जाती थी कि वहां पर, अ, अनइंस्टीट्यूशनल तरीके से जब बच्चा जन्म, मतलब बच्चे का, अ, जो है डिलीवरी कराई जाती थी दाई लोगों के द्वारा, तो कई बार माँ को वहां पर वह इन्फेक्शंस हो जाते थे और वहां पर वह डेथ हो जाता था। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ अदर स्टेट्स सभी लोगों ने डिसाइड किया कि हमें जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी है, संस्थागत प्रसव है, हमें उसको बढ़ावा देना है। तो आपने सुना होगा कि इंदिरा गांधी मातृत्व सुरक्षा योजना चलाया गया, अलग-अलग तरीके की स्कीम्स चलाई गई अलग-अलग सरकारों के दौरान, और जो संस्थागत प्रसव है उसको बढ़ावा दिया गया। ये अच्छी बात है कि आज अधिकांशतः प्रसव वह संस्थागत रूप में, इंस्टीट्यूशनल रूप में हो रहे हैं, जिससे हम अपनी माओ की जान बता, बचा पा रहे हैं।
इसी तरीके से एक बड़ा प्रॉब्लम तब आया जब 90 के बाद महिलाएँ वह कामकाजी होने लगी, यानी घर के बाहर निकलकर उन्होंने काम करना शुरू कर दिया। अब ऐसे में महिलाएँ अपने ट्रेडिशनल रोल को अपने साथ लेकर कैरी कर रही हैं, लेकिन उनके पास एक नया रोल आ चुका है, यानी यह परंपरा और आधुनिकता का एक अजीब सा संकट यहाँ पर देखने को मिल रहा है, जहाँ पर आधुनिक भूमिका यानी काम बाहर निकलकर कर रही हैं, लेकिन अभी भी वो मां की भूमिका को उनको साथ लेकर चलना है। तो ये एक रोल जो है यहाँ पर दो दो रोल कंफ्लिक्ट कर रहे हैं। अब ऐसे में अगर वहाँ पर वह प्रेग्नेंट होती हैं तो जो भी उनकी कंपनी के मालिक हैं, ओनर हैं, वो उन्हें कहेंगे कि आप जो है हमारे यहाँ से निकाल दी जाती हैं। तो कंपनी से निकाल दिया जाता है ऐसे लोगों को, तो ये ऐसी महिलाओं को तो ये अपने आप में बड़ा अनफॉर्चुनेट सा लगता है कि भाई अगर जो है इस तरीके के इंसिडेंट हो रहे हैं, इस तरीके की घटनाएँ हो रही हैं, तो ये जो है महिलाओं के लिए उचित नहीं है। तो कुल मिलाकर यहाँ पर जो हमें समझना है कि ये सिचुएशन को देखते हुए ही हमने मातृत्व अवकाश का एक नियम बनाया। तो यहाँ पर जो है मैटरनिटी लीव एक्ट, यहाँ पर मातृत्व अवकाश अधिनियम के बारे में आपने सुना होगा। तो मातृत्व अवकाश अधिनियम इसीलिए लाया गया और कहा गया कि अगर महिलाएँ जो हैं ड्यूरिंग, अ, जो प्रेगनेंसी जो है तो वहाँ पर बोला गया लीव दिया जाएगा, मैटरनिटी लीव एक्ट वहाँ पर दिया जाएगा और इसमें 26 वीक का जो है लीव दिया जाएगा। मातृत्व अवकाश अधिनियम में 26 सप्ताह का 26 वीक्स जो है यहाँ पर वह यहाँ पर दिया जाएगा। ये पेड लीव होगा, यह पेड लीव होगा, पैसा इसमें मिलेगा 26 सप्ताह। इनमें आप यहाँ पर 18, अ, जो है वीक वह ले सकते हैं प्री डिलीवरी, यानी 18 जो, अ, यहाँ पर सप्ताह हैं ये आप यहाँ पर जो है ले सकते हैं। अ, प्रसव के पूर्व जो है यहाँ पर आप ये काम कर सकते हैं और बाकी रेस्ट जो है, सॉरी 8 सप्ताह होने चाहिए, 8 सप्ताह जो है यहाँ पर होना चाहिए कि 8 सप्ताह जो है आप प्रसव के पूर्व ले सकते हैं और 18 सप्ताह प्रसव के बाद ले सकते हैं। तो ये इस तरीके से किया जा सकता है। क्लियर है? तो ये यहाँ पर किया जा सकता है 8 सप्ताह और 18 सप्ताह।
तो ये यहाँ पर जो हम लोगों ने देखा। अब जो हम लोगों को समझना है वो क्या देखना है, अब उसकी तरफ चलते हैं। तो आर्टिकल 41 और आर्टिकल 42 क्या है, ये यहाँ पर हम लोगों ने बात किया है। और यहाँ पर हमने कहा कि ये जो, अ, पेड लीव मेटर्निटी लीव में दी जाएगी, इसका प्रावधान केवल दो बच्चों तक सीमित है और यहाँ पर जो है इससे ज़्यादा बच्चों के लिए नहीं है। तो एक बार इसको आप लोग जो है नोट्स में देख लीजिएगा। ये सारी चीज़ें हमने नोट्स में करवा दी हैं तो वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएंगी। अब आइए नेक्स्ट यहाँ पर समझते हैं living wages etcetera for workers. सही भी बात है, अगर हम चाहते हैं कि हमारे जो श्रमिक हैं, मजदूर हैं, कर्मकार हैं, हम उनको काम का अधिकार दें, हम काम की न्यायोचित और मानवोचित दशाएं भी दें, लेकिन उन्हें हम वेतन ही न दें, हम उनको सफिशिएंट सैलरी न दें। हम काम दे दिए और एक आलीशान महल में हमने कहा कि आपको यहाँ पर काम करना है, एसी वगैरह चल रहा है, यहाँ सोना है, लेकिन आपको बदले में सैलरी कुछ नहीं दी जाएगी। कोई मतलब ही नहीं है वो जगह। आप में से हो सकता है बहुत से लोग इस ऑफर को ले लें कि चलो कोई बात नहीं है, नेटफ्लिक्स चलाकर वहां पर एसी में बैठकर देखेंगे, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है जब तक कि आप कुछ अर्न नहीं कर रहे हैं। कई बार क्या होता है, हमसे काम कराया जाता है और बदले में हमारे श्रम की डिग्निटी, जो डिग्निटी ऑफ लेबर है, हमारे काम का जो वैल्यू है, उसको बिल्कुल ध्यान ही नहीं दिया जाता है और हम अंडर पेमेंट के शिकार होते हैं, बहुत कम भुगतान किया जाता है। इसलिए आर्टिकल 43 कहता है the state shall endeavour to secure by suitable legislation और इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन और in any other way to all workers, सभी कर्मचारियों के लिए, एग्रीकल्चरल कृषकों के लिए, इंडस्ट्रियल औद्योगिक जो कर्मचारी हैं या अन्य, तो यानी खेतिहर जो मजदूर हैं, कर्मचारी हैं, इंडस्ट्रियल वर्कर हैं, सभी लोगों के लिए एक लिविंग वेज यानी जीवन निर्वाह भत्ता वहां पर मिल सके और ऐसा कंडीशंस वहां पर मिल सके, conditions of work ensuring a decent standard of life, एक बेहतर जीवन की दशा जो है सुनिश्चित करने वाला वहां पर दशा होना चाहिए। And full enjoyment of leisure and social and cultural opportunities. काश सोचिए ऐसा होता कि भारत में जो लोग काम करते हैं, 5 दिन काम करते, 2 दिन घूमते। यूरोप की स्थिति क्या है, आप 5 दिन काम कर रहे हैं, 2 दिन आप क्या कर रहे हैं, आप वहां पर आराम कर रहे हैं, यानी लाइफ की क्वालिटी आप अपनी फैमिली के साथ बेहतर टाइम यहां पर स्पेंड कर पाते। आज जबकि प्राइवेट सेक्टर के हालात कुछ ऐसे हैं कि 5 दिन की तो छोड़िए, यहां पर 7 दिनों तक काम कराना पड़ जाता है। तो यह अपने आप में क्या है, ये एक अलग तरीके की यहां पर प्रॉब्लम। और उसका रीजन क्या है, अभी हम लोग जो है वह स्थिति में नहीं पहुंचे हैं कि वहां पर यह सब सुविधाएं दे सके, लेकिन राज्य को यह जिम्मेदारी यहां पर दी गई है। तो राज्य की जिम्मेदारी आर्टिकल 43 में क्लियर कर दी गई। तो आर्टिकल 43 क्या कहता है, आर्टिकल 43 कहता है कि स्टेट के द्वारा लिविंग वेज, जीवन निर्वाह मजदूरी मिलनी चाहिए। और क्या होना चाहिए? कर्मचारियों को शिष्ट जीवन स्तर, वर्कर्स को डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होनी चाहिए, शिष्ट जीवन स्तर होना चाहिए। और क्या होना चाहिए? अवकाश, सामाजिक सांस्कृतिक अवसर होने चाहिए, सोशल कल्चरल अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए, हम अपने त्योहार मनाएँ, छुट्टियाँ मनाएँ, ये हमारे पास होना चाहिए। और अगर आर्टिकल 43 को और ध्यान से देखेंगे तो एक अलग चीज इसमें बोली गई है। ये सब बोलते हुए अचानक उन्होंने बोला the state shall endeavour to promote cottage industries on an individual और cooperative basis in rural areas. यहाँ केवल लिविंग वेज की बात नहीं की गई है, यहाँ केवल सोशल कल्चरल अपॉर्चुनिटीज की बात नहीं की गई है, इसमें कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देने की बात की गई है, क्योंकि कुटीर उद्योग में एक ही परिवार के अधिकांश लोग शामिल होते हैं और एक उद्योग के जरिए पूरे परिवार की जरूरतें पूरी हो जाती हैं। तो कॉटेज इंडस्ट्री भारत में बहुत पहले से रहा है, लेकिन समय के साथ साथ कॉटेज इंडस्ट्री खत्म हुआ है। पहले ये जो बुनकर उद्योग, कालीन उद्योग, आप भदोही का सुनते हैं कालीन उद्योग, तो कालीन उद्योग में पूरा परिवार शामिल हुआ करता था, सबकी जरूरतें वहाँ से पूरी हो जाती थी, किसी को कहीं भटकने की जरूरत नहीं होती थी। तो यहाँ पर जो है कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देने की बात भी क्या है, बोली गई है। ये गांधी जी का सपना था, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा। तो ये गांधीवाद का प्रभाव है यहाँ पर, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा। तो ये यहाँ पर एक तरीके का और ये एक तरीके का ये प्रोविजन आर्टिकल 43 में देखने को मिलता है। क्लियर है? तो आर्टिकल 43 जो है वो क्या कहता है, ये क्लियर आपके दिमाग में होना चाहिए। अब आइए अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं, आर्टिकल 43 ए की तरफ चलते हैं, जो बाद में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के जरिए जोड़ा गया था। Article 43 A, participation of workers in management of industries, उद्योगों के प्रबंधन में कर्मचारियों की भागीदारी। आपने पुरानी फिल्में देखी होंगी, पुरानी फिल्मों में एक तरफ कादर खान साहब मजदूरों के नेता के रूप में मजदूरों को प्रेरित करते हुए दिखाई देते होंगे कि हम मजदूर एक हैं, हमारे खून पसीने से ये उद्योग बना हुआ है, हम ईंट से ईंट बजा देंगे लेकिन अपने हक की लड़ाई लड़ के लेंगे। ये बातें वहाँ पर मजदूर नेता कहता था और पीछे से वहाँ पर मिल का मालिक जो होता था, अमजद खान साहब टाइप का आदमी, वो आराम से दबे पाँव वहाँ पर आता था और कहता था कि कोई एक मजदूरों का जो है नुमाइंदा वो आकर हमसे ऑफिस में मिले। और किसी एक से वो मिलते थे, जिससे मिलते थे उससे ऑफर करते थे कि तुम्हारी जिंदगी हम सेटल कर देंगे, अब ये नेतागिरी का काम छोड़ दो। लेकिन अगर कादर खान साहब जैसा वो नेता निकल गया तब तो वो सेटल नहीं हो पाता था, बाकी लोग सेटल हो जाते थे। और अगर उनका ज-, उनसे जैसा नेता बन जाता था तो फिर अगले दिन वो दिखाई नहीं देता था, उसकी डेड बॉडी कहीं और दिखाई देती थी।
कहने का मतलब यह है कि पहले के समय में जो वर्कर थे उनकी आवाज वह मालिकों तक पहुंचती नहीं थी, और पहुंचती भी थी तो दबा दी जाती थी। ये एक दौर था, हमने इस चीज को अनुभव किया, खासकर अंग्रेजों के समय में भी अनुभव किया। तो हमने बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के जरिए अपने कर्मचारियों के लिए यह प्रावधान किया कि एक सेंस ऑफ ओनरशिप होना चाहिए। अगर बात ध्येय आईएएस की हो रही है तो ध्येय आईएएस में जो इसके फाउंडर हैं, जो इसके डायरेक्टर्स हैं, और जो यहाँ पर जितनी फैकल्टीज हैं, जितने भी यहाँ पर जो है वह स्टाफ हैं, जितने लोग यहाँ पर हैं, वो सबके अंदर ये फील आना चाहिए कि ये संस्था हमारा अपना संस्था है। और अगर यह संस्था हमारा अपना संस्था यानी सेंस ऑफ ओनरशिप है, तो यह कैसे पता चलेगा कि यहां पर कोई काम अगर करना हो तो यहां जितने लोग स्टाफ में काम कर रहे हैं, अक्सर हम लोग उनसे पूछते हैं कि अच्छा और बताइए क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, क्या करना चाहिए, हम ये योजना बना रहे हैं। एक मीटिंग हुई और हमने कहा कि अब हम जो है ये टेस्ट सीरीज शुरू कर रहे हैं, आप सभी लोग बच्चों के साथ संपर्क रखिए, क्या है कर, कैसे करना है, क्या करना है। तो जब एक साथ जो है सब लोगों को सिनर्जाइज किया जाता है और उनके अंदर सेल्फ जो सेंस ऑफ ओनरशिप, तो वहां पर काम करने का जो एक आनंद है वो एक अलग लेवल पर पहुंच जाता है। आपको लगता है कि नहीं, जितना हम मेहनत करेंगे, जितना हमारा संस्था बेहतर परिणाम देगा, उतना हमारा नाम होगा, हमारा जो है ग्रोथ वहां पर होगा। तो सेंस ऑफ ओनरशिप होना चाहिए। और यह कब होता है? जब निर्णयों में उनकी भागीदारी बढ़ाई जाए। तो आर्टिकल 43 ए वह यही बात कहता है कि जो प्रबंधन में कर्मचारियों की भागीदारी को बढ़ाया जाए। केवल मालिक वहां पर फैसला नहीं लेंगे, कर्मचारियों के इनपुट्स भी वहां पर क्या हैं, लेने चाहिए। तो आर्टिकल 43 इस मामले में एक बेहद महत्वपूर्ण आर्टिकल यहां पर है और ये फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से जोड़ा गया था। और किस लिए है? पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स। तो यहां पर उद्योगों के प्रबंधन में, प्रबंधन में कामगारों की भूमिका, कामगारों की भूमिका। तो अगर आप आर्टिकल 41 से लेकर आर्टिकल 43 ए तक देखेंगे तो एक सिनर्जी आपको दिखेगी। आर्टिकल 41 राइट टू वर्क, बाकी भी राइट है, राइट टू एजुकेशन और public assistance, right to work. Article 42 क्या है कि just and human condition of work, काम की न्यायोचित मानवोचित दशाएं। तीसरा क्या है? तो तीसरा आर्टिकल 43 वो क्या कहता है? लिविंग वेज, जीविका निर्वाह मजदूरी होनी चाहिए, डिसेंट स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होनी चाहिए, कुटीर उद्योग, सामाजिक सांस्कृतिक अवसर। और 43 ए उद्योगों के प्रबंधन में कर्मचारियों की भागीदारी।
आगे चलकर एक और आर्टिकल जो जोड़ा गया है वो देखते हैं। तो आर्टिकल 43 ए आपने देख लिया, आर्टिकल 43 बी यहां पर देखना है। आर्टिकल 43 बी जो है यह सहकारी समाज के संवर्धन की बात करता है, ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज की बात करता है। और कोऑपरेटिव सोसाइटीज के बारे में क्या बोलता है, तो कहता है कोऑपरेटिव सोसाइटी, ये राज्य की जिम्मेदारी होगी कि वो कोऑपरेटिव सोसाइटीज की वॉलेंट्री फॉर्मेशन, वॉलेंट्री फॉर्मेशन स्वैच्छिक रचना को यहां पर क्या करेंगे, वो बढ़ावा देंगे। दूसरा, उनके ऑटोनॉमस फंक्शनिंग को बढ़ावा देंगे, उनके स्वायत्त कार्यकरण को बढ़ावा देंगे, उनके डेमोक्रेटिक कंट्रोल को बढ़ावा देंगे और उनके प्रोफेशनल मैनेजमेंट को यहां पर बढ़ावा देंगे। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण प्रावधान है आर्टिकल 43 बी का। समझते हैं कि ये कोऑपरेटिव सोसाइटीज क्या है और ये क्यों आर्टिकल यहां पर इंसर्ट किया गया। तो ये जो है यहां पर 97th constitutional amendment 2011 के थ्रू इसको जोड़ा गया था। पहले ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था। ये ध्यान रखिएगा, जहां भी कैपिटल ए कैपिटल बी का मेंशन हो रहा है तो उसका मतलब ये, अगर स्मॉल ए है तो, तो प्रोविजन है, सब क्लॉज है। जैसे आर्टिकल अगर 39 और स्मॉल ए लिखा है तो इसका मतलब क्या है, आर्टिकल 39 क्लॉज ए। लेकिन अगर आर्टिकल 39 ए लिखा है तो ये सेपरेट आर्टिकल है, यह एक अलग आर्टिकल है। तो ये ध्यान रखना है, इसका मतलब ये अमेंडमेंट से जुड़ा गया है, पहले था नहीं, तो ये ध्यान में रखना है कैपिटल और स्मॉल में। तो 97th constitutional amendment यहां पर लाया गया और कोऑपरेटिव सोसाइटीज की यानी सहकारी समाज की बात की गई। सहकारी समाज जो है यहां पर क्या होते हैं, सहकारी समाज का मतलब है जो साझे आर्थिक हितों यानी शेयर्ड इकोनॉमिक इंटरेस्ट के ग्राउंड पर एक दूसरे से मिलते हैं और इस तरीके का कोई काम करते हैं। कैसा काम करते हैं? अब हमारे यहां पर क्या प्रॉब्लम थी पहले वो समझिएगा। हमारे यहां पर गांवों में यह देखा जाता था छोटे-छोटे यहां पर जोत होते थे, यानी मार्जिनल जो है लैंड होल्डिंग साइज हुआ करती थी या मार्जिनल फार्मर्स ज्यादा थे मैक्सिमम, और यहां पर जो है आबादी बहुत ज्यादा थी, उसके अनुपात में जमीनें हमने कहा वहां पर कम है। आपके पास जमीन कम है तो केवल आप इमेजिन कीजिए कि मेरे पास यहां पर एक बीघे की जमीन है। अब एक बीघे की जमीन के लिए क्या मैं ट्रैक्टर परचेस करने की स्थिति में हूं? क्योंकि जितना उत्पादन होगा उसी हिसाब से इनपुट्स वहां पर हम ला सकते हैं। क्या हम यहां अत्याधुनिक सीड्स खरीद सकते हैं? क्या यहां पर हम अत्याधुनिक फर्टिलाइजर ला सकते हैं? क्या अच्छे-अच्छे मशीन यहां पर लाए जा सकते हैं? आपकी जब जमीन छोटी है, उपज के बाद उत्पादन जो आपका होने वाला है वो बहुत कम होने वाला है, जिससे इतना निवेश करने की स्थिति में आप नहीं है, तो आपकी खेती ट्रेडिशनल खेती ही बनी रहेगी। आप उस खेती में वही चावल वही गेहूं बार-बार उगाते रहेंगे, कोई एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश आप वहां पर नहीं करेंगे। इंडोनेशिया में तो बहुत से ऐसे वहां पर चावल जो है खेत हैं जहां पर चावल की खेती भी हो रही है और मछली का उत्पादन उसी खेत में हो रहा है। बहुत अलग अलग से एक्सपेरिमेंट दुनिया के अलग अलग देशों में हो रहे हैं, हमारे यहां उतने नहीं हो पाते। क्यों? क्योंकि इन्वेस्टमेंट, एग्रीकल्चर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है? इन्वेस्टमेंट। हमारा किसान पैसा लगाने की स्थिति में नहीं है। उद्योगपति वही उद्योगपति बन रहा है जिसके पास पैसा है, वो पैसा लगाने की स्थिति में, लेकिन उद्योगपति वह केवल इंडस्ट्री में पैसा लगाएगा, एग्रीकल्चर में कोई पैसा लगाना नहीं चाहता है। आज की हार्श रियलिटी ये। ऐसे में कृषि क्या होता जाएगा? पिछड़ता जाएगा। अब अगर सोचिए कि बगल में यहां पर रामदीन काका का भी एक बीघा जमीन था और यहीं पर ही यह देखा जा रहा था कि रामनिहोर का भी यहां पर एक बीघा जमीन है। अब अगर यहां पर ये सब मिल जाएं और कहें कि भाई ऐसा है कि हम सब अपनी जमीन एक दूसरे से जोड़ देते हैं, हमें मालूम है कि हमारी जमीन कहां से कहां तक है, लेकिन हम लोग एक कोऑपरेटिव सोसाइटी बनाकर थोड़ी थोड़ी जो हमारी बचत है एक ट्रैक्टर रख लेते हैं, पहले आप इस्तेमाल करिएगा, फिर हम कर लेंगे, फिर हम कर लेंगे, तीनों लोगों का काम हो जाएगा और हम इसी तरीके से अन्य जो मशीन तकनीक है वो भी ले लेंगे। तो आप बताइए कि क्या यह एक अच्छा मॉडल नहीं है? यह बेहतरीन मॉडल था जो सोवियत रसा में यानी रश, सोवियत संघ में यानी रूस जिसे आज कहते हैं वहां पर चला, और यह बेहतरीन मॉडल था जिसने चीन की अर्थव्यवस्था को आज जहां चीन पहुंचा है वहां तक पहुंचाने में बड़ा इसने रोल प्ले किया। तो यहां पर जो कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं उनको इस तरीके से बनाने की बात चल रही है। लेकिन अब एक समस्या समझिएगा, हमारे यहां जातिवाद, संप्रदायवाद ऐसी समस्याएं हैं और राजनीति ऐसी समस्याएं हैं जो किसी भी अच्छे से अच्छे कंसेप्ट को फेल कर देती हैं। यूं ही सत्तर सालों में भारत आज भी वह विकसित देशों की श्रेणी में पहुंचने की लड़ाई नहीं लड़ रहा है। अन्यथा भारत के पास इतना दमखम था कि आजादी के केवल और केवल 50 वर्षों में भारत दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनने की संभावना रखता था। जैसे यहाँ के ह्यूमन रिसोर्स हैं, जैसे यहाँ के नेचुरल रिसोर्स हैं, यहाँ पर बहुत सी चीजें हैं, भारत ऐसा कर सकता था, लेकिन प्रॉब्लम भी तो भारत को फेस करनी थी। तो यहां पर देखा क्या जाता है कि हम जो है कोऑपरेटिव सोसाइटीज हमने बनाया, आपस में भिड़ गए। कोऑपरेटिव सोसाइटी अगर भारत में देखा जाए तो सफल अगर देखे गए तो एक तो अमूल का नाम आपने सुना होगा। अमूल जो है वह एक सफल है। सौ पशु किसानों से मिलाकर वर्गीस कुरियन साहब ने सौ किसानों को, और जब कन्विंस करने गए कोई उनके साथ आने को तैयार नहीं था, लेकिन दिन रात मेहनत करके सौ किसानों को अपने साथ जोड़ा और उसके बाद आज अमूल पूरी दुनिया में देखा जा रहा है। तो इस तरीके के प्रयोग अन्य जगहों पर इसलिए नहीं हो पाए क्योंकि वहां पर देखा जाता था कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज जो हैं वह जब बनाए जाते थे तो उसमें पॉलिटिकल इंटरफेरेंस, क्योंकि इसमें पैसा अच्छा खासा आता था, अगर बाहर से लोग आकर उस पर कब्जा कर लेते थे, उन पैसे का इस्तेमाल अपने तरीके से करते थे, वहां पर जो है प्रोफेशनल जो है मैनेजमेंट नहीं होता था, तो प्रॉब्लम्स बहुत थी।
इसीलिए आर्टिकल 43 बी लाया गया 2011 में, क्योंकि ये तो सहकारी समाज का कंसेप्ट 1950 नेहरू जी ने तो उसी वक्त से स्टार्ट किया हुआ था, लेकिन उसके बावजूद ये हो नहीं पा रहा था। तो ऐसे में इस अनुच्छेद में बोला गया है कि हमारा फोकस क्या होगा कि सहकारी जो समाज हैं उनका वॉलेंट्री फॉर्मेशन, वॉलेंट्री जो फॉर्मेशन है, स्वैच्छिक जो है निर्माण को बढ़ावा दिया जाएगा। दूसरा, ऑटोनोमस फंक्शनिंग, स्वायत्त कार्यकरण को बढ़ावा दिया जाएगा। तीसरा, डेमोक्रेटिक कंट्रोल, लोकतांत्रिक नियंत्रण को बढ़ावा दिया जाएगा, डेमोक्रेटिक कंट्रोल को बढ़ावा दिया जाएगा। और प्रोफेशनल मैनेजमेंट की बात यहां पर की जाएगी, व्यावसायिक प्रबंधन यहां पर किया जाएगा। एक चीज ये ध्यान रखिएगा कि जो यहां पर कोऑपरेटिव सोसाइटीज हैं, इनके लिए स्टेट लेजिस्लेचर वह लॉ बनाती है, राज्य विधान मंडल द्वारा विधियां बनाई जाती, राज्य विधान मंडल द्वारा विधियां बनाई जाती। आगे हम इसको अलग से भी एक बार कराएंगे क्योंकि यहां से क्वेश्चन बनते हैं, एक दो बार यूपी पीसीएस में क्वेश्चन आ चुके हैं। तो हम यहां पर चूंकि ये हमारे संविधान के भाग, अ, नाइन, पार्ट नाइन ए में पंच नगर पालिकाओं के बारे में बोला गया, पार्ट नाइन बी आगे चलकर वह कोऑपरेटिव सोसाइटीज से है, तो वो अलग से हम लोग देखेंगे। इतनी चीजें पहले तो हमें समझनी है जो डीपीएसपी में लिखी गई है, वो थीम समझ में आना चाहिए आप सबको एक एक करके। अब आइए सबसे सबसे अधिक डिस्प्यूटेड आर्टिकल की तरफ चलते हैं और वो है आर्टिकल 44। आर्टिकल 44 क्या है पहले एक बार इसको समझते हैं। अनुच्छेद 44 जो है uniform civil code for the citizens की बात करता है। आप में से अगर आप लोगों से सवाल पूछूं कि क्या आपको लगता है समान नागरिक संहिता वह लागू होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, आप में से कुछ लोग बोल रहे होंगे, मैं मान, मैं प्रिज्यूम कर ले रहा हूं जहां जहां आप बैठे हुए हैं, सोते जागते, कुर्सी पर बैठे हुए, लेटते हुए या बगीचे में घूमते हुए, आप क्लास लेते हुए, जहां कहीं भी हो, तो वहां पर आप में से आधे लोग ऐसे होंगे या अधिकांश लोग ऐसे भी होंगे जो समान नागरिक संहिता के बड़े पक्षधर होंगे कि नहीं नहीं बिल्कुल यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए। और आप में से ही कुछ लोग ऐसे होंगे कि ना ना यूनिफॉर्म सिविल कोड किसी कीमत पे नहीं होना चाहिए, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वह कम्युनिटी के खिलाफ यहां पर है। अब सवाल यह है कि जो लोग यूनिफॉर्म सिविल कोड के फेवर में है, क्या वो यूनिफॉर्म सिविल कोड जानते हैं क्या होता है? और जो लोग इसका विरोध कर रहे हैं, क्या उनको मालूम है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है?
मेन प्रॉब्लम है कि हम डिस्कोर्स शुरू कर देते हैं, हम कंक्लूजन तक पहुँचते हैं, लेकिन बीच का जो डिबेट है हम उसको गायब कर देते हैं। सही बुद्धिजीवी, सही इंटेलेक्चुअल वो है कि अगर कोई घटना आ रही है, आगे ये ध्यान रखिएगा, कोई भी अगर इंसिडेंट आ रहा है, तुरंत रिएक्शन, इमीडिएट रिएक्शन देने से बचिए। हमारी समस्या है कि हम तुरंत लीड लेना चाहते हैं, एक इंटेलेक्चुअल कम्युनिटी में लीड लेना चाहते हैं, हम साबित करना चाहते हैं हमें सब कुछ मालूम है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हमें संतुलित होना जरूरी है, और खासकर आप लोगों को, ब्यूरोक्रेट्स को, कि कोई भी अगर इवेंट आ रहा है, कोई इंसिडेंट, कोई वीडियो वायरल हो रहा है, कोई न्यूज आ रही है, तो आप तत्काल रिएक्शन देने के बजाय उसको पहले वेरीफाई करें, पहले उसके बारे में रिसर्च करें और तब कोई वहाँ पर निर्णय लें। तो इसलिए अगर हम आर्टिकल 44 की बात कर रहे हैं तो आर्टिकल 44 क्या कहता है, थोड़ा देखिएगा। The state shall Endeavour, यानी एंडेवर का मतलब कोशिश करेगा। यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये एक टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। राज्य से बोला गया है कि वो कोशिश करेगा to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India. पूरे भारत में यह कोशिश करेगा कि एक समान नागरिक संहिता लागू हो सके। तो आइए इस पूरे डिबेट को देखते हैं कि आखिर ये समान नागरिक संहिता होती क्या है और क्या इससे जो है रिलेटेड डिबेट है। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड की हम लोग बात कर रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ छोटी-छोटी चीजें पहले समझते हैं। पहली चीज क्या है, अगर हम बात करें कि लॉ, विधि क्या है, कानून क्या है, पहले यहाँ से शुरू करते हैं। तो कानून का मतलब होता है कि जो ह्यूमन कंडक्ट को कंट्रोल या रेगुलेट करे। कानून क्यों बनाए जाते हैं? मानवीय आचरण को रेगुलेट करने वाले, टू रेगुलेट ह्यूमन कंडक्ट और ह्यूमन प्रैक्टिसेस। तो मानवीय आचरण को निर्देशित करने वाले नियम होते हैं। हमें क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए को निर्देशित करने वाले नियम। अब एक चीज और समझिए, अगर इस डिफिनीशन तो इसके अकॉर्डिंग तो हर तरीके के रूल जो हैं वह, जैसे रिलीजियस रूल भी है, धर्म ने भी कुछ बोला है, तो क्या वो सब लॉ हैं? तो लॉ बनाया किसके जाता है? राज्य के द्वारा। इसलिए इनके उल्लंघन पर दंड की भी व्यवस्था होती है। अगर इनका वायलेशन आप करते हैं तो पनिशमेंट का भी प्रोविजन होता है। तो कानून वो होता है जो मनुष्य के आचरण को वह निर्धारित करता है और जिसका उल्लंघन करने पर दंड की व्यवस्था की जाती है, पनिशमेंट। बाकी के जो नियम हैं समाज में, परिवार में, वह जरूरी नहीं कि वह पनिशेबल हो, वह दंडनीय।
लेकिन राज्य के द्वारा, सरकार द्वारा बनाए गए कानून यहाँ पर मनुष्य के आचरण को निर्देशित, नियंत्रित करते हैं। अब यहीं पर एक दूसरा वर्ड है, यह लॉ, और एक होता है कोड यानी संहिता। क्या शब्द है? यूनिफॉर्म सिविल कोड। तो पहले यहाँ पर समझते हैं कोड के बारे में। कोड का मतलब क्या है? सेट ऑफ लॉज, यानी विभिन्न विधियों का समुच्चय। तो यहाँ पर यह सेट ऑफ लॉज है, बहुत से जो कानून हैं उनको एक जगह, एक जैसे कानूनों को एक साथ अगर कोडिफाइड कर दिया जाए, लिखित रूप में रख दिया जाए, तो उन्हें कोड कहते हैं। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का मतलब है कि ऐसे लॉ, सिविल कोड, ये सिविल कोड के लिए है, यानी सिविल लॉ के लिए है कि ऐसे जो कोड है, यानी ऐसे लॉ जो सिविल लॉ हैं, उनको एक जगह पर वह कोडिफाइड किया जाए और सभी रिलीजियस ग्रुप्स के लिए इंडिया में यूनिफॉर्म बनाया जाए। अब सवाल क्या है कि कोड का मतलब समझ में आ रहा है, यह भी कानून ही है, बस बहुत से कानूनों को जब एक जगह लाया जाता है तो यहाँ पर उसको रखा जाता है। अब ये कोड दो तरीके का हो सकता है। एक होते हैं क्रिमिनल लॉ, यानी एक आपराधिक कानून होता है, और एक सिविल लॉ होता है। आपराधिक कानून होता है और एक सिविल लॉ होता है, क्रिमिनल लॉ और एक सिविल लॉ। वैसे तो लॉ को बहुत अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया जाता है। जिन लोगों का सब्जेक्ट होगा लॉ, जिन्होंने एलएलबी वगैरह किया होगा, वो इस चीज को समझ रहे होंगे कि लॉ को वैसे तो कई अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया जाता है, लेकिन हम यहाँ पर अपनी समझ के लिए दो मोटे-मोटे रूपों में इनको डिवाइड कर रहे हैं, एक क्रिमिनल लॉ और एक सिविल लॉ। क्रिमिनल लॉ का मतलब है ऐसे एक्ट जो आपके बॉडी या प्रॉपर्टी को डैमेज करते हो या थ्रेट देते हो। तो आपके ऐसे कार्य जो, ऐसे कार्य जो शरीर व संपत्ति को क्षति देते हो, उसे रोकने वाले कानूनों को, ऐसे कार्य जो शरीर संपत्ति को क्षति देते हो, हार्म क्रिएट करते हो, उन्हें प्रिवेंट करना, उन्हें रोकना, और अगर वहाँ पर ऐसा कर दिया गया है तो उसके लिए दंड देने की प्रावधान किए थे। तो क्रिमिनल लॉ है वो फिक्स है। क्रिमिनल लॉ का मतलब है आपने किसी के शरीर पर हमला कर दिया, आपने उसका मर्डर कर दिया, आपने चोरी कर लिया, आपने डकैती कर लिया, आपने कोई भी इस तरीके का काम जो फोर्स के दम पर संपत्ति को कब्जा कर लिया, ये सब क्रिमिनल एक्टिविटीज के रूप में यहाँ पर है। इसके अलावा भी जितने अन्य डिस्प्यूट हैं, अदर डिस्प्यूट्स, जो इंटरप्रिटेशन ऑफ लॉ की वजह से हैं, कानूनों की व्याख्या के आधार पर जो विवाद हैं, डिस्प्यूट्स हैं, उनको हम सिविल लॉ में रखते हैं। जैसे आप एक कंपनी में काम कर रहे हैं, आपके मालिक ने आपको निकाल दिया, आपने कहा नहीं हम नहीं निकलेंगे, आप कोर्ट में गए, तो ये सिविल लॉ के थ्रू वहां पर आप जाएंगे। ये अन्य जो कानून होते हैं वो दीवानी कानून के रूप में होते हैं। तो दीवानी जो कानून होते हैं सिविल लॉ, इसमें भी दो तरीके के लॉ होते हैं। एक जो पब्लिक लाइफ से रिलेटेड है, एक जो पब्लिक लाइफ से रिलेटेड यहां पर है। दीवानी कानून यानी सामान्य विवाद, इंसानों के बीच सामान्य जो है संबंधों का निर्धारण, अन्य संबंधों का निर्धारण जो किया जाता है, लेबर लॉ, प्रॉपर्टी लॉ, कोई भी लॉ, तो सार्वजनिक। तो किसी भी व्यक्ति का एक सार्वजनिक जीवन होता है और किसी का भी व्यक्ति का जीवन व्यक्तिगत जीवन, पर्सनल लाइफ भी होता है। सिविल लॉ मतलब आपका दूसरों के साथ कैसा रिलेशन है, तो आपके जो संबंध होते हैं दूसरों के साथ, है ना, दूसरों के साथ संबंधों का निर्धारण वह किया जाता है। और यहां पर एक विशेष तरीके का संबंध, शरीर संपत्ति को क्षति पहुंचाने वाले काम। क्रिमिनल लॉ यूनिफॉर्म है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी हो, क्रिमिनल लॉ सबके लिए। पहले यूनिफॉर्म नहीं थे, पहले वहां पर जब अंग्रेज आए तो अंग्रेजों को अलग तरीके का दंड का प्रावधान था और भारतीयों के अलग तरीके का दंड का प्रावधान था। जब मुगल आए तो वहां पर भी दंड के प्रावधान अलग-अलग देखे जाते थे। उच्च जातियों के संबंध में पुरानी समाजों में उच्च जातियों को कम दंड का प्रावधान, सेम अपराध में कम दंड का प्रावधान, और निचली जातियों को अधिक दंड का प्रावधान किया जाता था। तो ये लंबे समय से हमारे यहां पर देखा जाता रहा है। अब जो सवाल यहां पर है, और वो सवाल क्या है, वो सवाल यहां पर है कि दीवानी जो कानून है, आपराधिक कानून तो यूनिफॉर्म है, दीवानी कानून क्या यूनिफॉर्म है? तो दीवानी कानूनों में जो सार्वजनिक जीवन में हमारे संबंध हैं, हम बाहर निकल रहे हैं जब, तो हम लोगों से मिल रहे हैं, हम सड़क पर चल रहे हैं, ट्रैफिक लॉ वहां पर है, हम किसी के यहाँ काम कर रहे हैं तो वहां कंपनी लॉ है, कॉन्ट्रैक्ट लॉ है, कोई भी कानून हो, किसी कानून के अधीन ही तो हम आएंगे। तो बाहर की दुनिया में जब हम संबंध बनाते हैं तो वहां पर भी यूनिफॉर्म यहां पर जो है लॉ है। पब्लिक लाइफ में भी चाहे वो प्रॉपर्टी लॉ हो, कॉन्ट्रैक्ट लॉ हो, लेबर लॉ हो, सारे लॉ जो हैं हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबके लिए कॉमन है। अब आइए थोड़ा सा, तो ये दोनों क्या हैं, यूनिवर्सल हैं, सार्वभौमिक हैं, ये यूनिवर्सल यहां पर बने हैं। लेकिन व्यक्तिगत जीवन में जो संबंध होते हैं, यानी पर्सनल लाइफ में जो पर्सनल रिलेशन होते हैं, व्यक्तिगत संबंध, वो व्यक्तिगत संबंध क्या होते हैं? ये व्यक्तिगत संबंधों से संबंधित व्यक्तिगत जीवन में जो व्यक्तिगत संबंधों को निर्धारित करने वाले कानून होते हैं। व्यक्तिगत संबंध पति और पत्नी के बीच में, भाई बहन के बीच में, अभिभावक और यानी माँ बाप और बच्चों के बीच में जो रिश्ते हैं वो कैसे होने चाहिए, इनको जो डिसाइड किया जाता है उसको बोलते हैं पर्सनल लॉ, व्यक्तिगत कानून। इनको क्या बोला जाता है? व्यक्तिगत कानून। ये व्यक्तिगत कानून के रूप में है। अब सवाल क्या है यहां पर, क्या ये व्यक्तिगत कानून भी जो है यूनिवर्सल हैं? तो ये व्यक्तिगत कानून यूनिवर्सल नहीं है, यहीं से प्रॉब्लम है। जब ये कह रहे हैं कि यूनिवर्सल सिविल कोड है ना, यूनिफॉर्म सिविल कोड, समान नागरिक संहिता, ये नागरिक दीवानी का मतलब ही नागरिक कानून है। इसको आप नागरिक भी बोल सकते हैं और आप इसको दीवानी कानून भी बोल सकते हैं। समान दीवानी संहिता या नागरिक संहिता यहां पर तो समान नागरिक कानून की बात आती है तो सार्वजनिक जीवन के जो हमारे संबंध हैं वह उसके कानून सबके लिए एक जैसे हैं, लेकिन व्यक्तिगत जीवन में अलग-अलग समुदायों के लिए व्यक्तिगत कानून होते हैं, यानी पर्सनल लॉ होते हैं। इसलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड तब तक नहीं होगा जब तक कि पर्सनल लॉ जो है यूनिफॉर्म नहीं होंगे। तो बेसिकली यूसीसी का मकसद पर्सनल लॉ को यूनिफॉर्म करना है। किसको करना है? व्यक्तिगत कानूनों को। अब सवाल यह है कि व्यक्तिगत कानून क्यों नहीं यहां पर वह यूनिफॉर्म हो पा रहे? इसका कारण है कि पर्सनल लॉ जो है वह रिलीजियस टेक्स्ट ग्रंथ यानी धर्म पर आधारित है, बेस्ड ऑन रिलीजन, ये धर्म पर आधारित हैं जो पर्सनल लॉ है। अब ये धर्म पर कैसे आधारित है? जैसे हिंदू रिलीजन में यह माना जाता रहा है कि विवाह एक पवित्र संस्कार है और यह ऐसा संस्कार, यह ऐसा बंधन है जो सात जन्मों के पहले टूटने वाला नहीं। तो ये जो है ये हिंदू रिलीजन का फेथ है। या इसी तरीके से इस्लाम में भी वो अलग-अलग तरीके के नियम कायदे वहां पर बताए गए हैं कि तलाक कौन दे सकता है, कैसे दे सकता है, कितनी शादियां हो सकती हैं, नहीं हो सकती हैं, ऐसे तमाम वहां पर प्रोविजंस दिए गए। अब सवाल यहां पर क्या है? सवाल यह है कि ये जो धर्म पर आधारित पर्सनल लॉ हैं, ये जब रचे गए थे, बनाए गए थे, वो सोसाइटी आज से सेंचुरीज एगो बहुत पुरानी सोसाइटी थी जहां पर ऐसे नियम बनाए गए थे। एक ऐसा समाज था ग्यारहवीं बारहवीं सदी या दसवीं सदी या उसके पुरानी सदी, मध्यकाल या मध्यकाल के पहले प्राचीन काल में, जब इन धर्मों का उदय हो रहा था, जब धार्मिक आचार संहिताएं, जब ऐसे कानून बनाए जा रहे थे, वह सोसाइटी फ्यूडल और पैट्रियार्कल सोसाइटी थी। वहां पर महिलाओं को घर की चार दीवारियों में कैद करके रखा जाता था और इसलिए महिलाओं के ऊपर कई तरीके के बंदिश इन व्यक्तिगत कानूनों में लगा दिए गए, इन पर्सनल लॉ में कई तरीके के बंदिश लगा दिए गए। जैसे हमने कहा कि हिंदू अगर हम कानून के हिसाब से देखें, हिंदू जो टेक्स्ट बुक हैं तो यहाँ पर तलाक जो है का कंसेप्ट नहीं रहा है। यहाँ हिंदू धर्म में विवाह एक बंधन है, सात जन्मों का बंधन है। अब सोचिए कि किसी एक महिला को कोई एक ऐसा पति मिल जा रहा है जो ऐसी सौभाग्यशाली महिला हो कि रात में जब शाम को वह पति आता हो तो वह बिल्कुल वहां पर जो है बिना अपने किसी होश में, बेहोश सी हालत में वो पहुंचता हो, मुस्कुराता हो और वहां पर गालियों के साथ और मारना पीटना शुरू कर देता हो उस महिला के साथ। वो महिला क्या करेगी? क्योंकि जैसे ही वो अपने घर फोन करेगी तो उधर से उसकी मां बोलेगी महिला की कि देखो ये तो पहला जन्म है, अभी तो छह जन्म शेष हैं, ये सात जन्मों का बंधन है, ये तोड़ा नहीं जा सकता, और तुम अभी परेशान हो गई, तुम्हारे पापा कितने सालों हमको मारे हैं लेकिन हमने तो कभी उफ नहीं किया। ये एक तरीके का कल्चर ऑफ जो सबॉर्डिनेशन है ये कैरी करता है जनरेशन टू जनरेशन, वहां पर चलता रहता है। अब सवाल ये है कि इस तरीके का जो यहां पर ये प्रॉब्लम्स देखे जा रही, और इसी तरीके से आप इस्लाम में आइए, वहां पर मैरिज जो है एक कॉन्ट्रैक्ट है, एक समझौता है, जहां पर यह माना जाता है कि उस कॉन्ट्रैक्ट को, पवित्र समझौता है कि उस कॉन्ट्रैक्ट को कोई तोड़ तोड़ना जो है वह वहां पर उस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से अगर आप काम नहीं कर पा रहे हैं तो आपको कॉन्ट्रैक्ट से बाहर निकल जाना चाहिए, यानी तलाक की व्यवस्था तो है। लेकिन इस्लाम में जो तलाक की अलग-अलग विधाएं हैं, चाहे वो यहां पर वह तलाक बिद्दत हो, तलाक हसन हो, तलाक एहसन हो, खुला हो, कई अलग-अलग तलाक की विधाएं, उनमें से यह देखा गया कि पुरुषों के द्वारा महिलाओं को तलाक दिया जा सकता है, लेकिन महिलाओं के द्वारा अगर पुरुष को तलाक देना है तो केवल एक तरीका है और वह है खुला का। और समस्या यह है कि खुला जैसे तलाक में भी वह पुरुष की सहमति लेनी क्या हो जाती है, जरूरी हो जाती है। तो कहने का मतलब है कि वहां भी महिलाएं क्या हैं, सबॉर्डिनेशन की स्थिति में, हिंदुओं में, मुसलमानों में, कई जगहों पर। और ये एक ऐसी रियलिटी है जो रिलीजियस सेंटिमेंट की वजह से कम्युनिटी एक्सेप्ट नहीं करना चाहती। तो जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है यूनिवर-, ये यूनिफॉर्म सिविल कोड की लड़ाई, वह कोई रिलीजन की लड़ाई नहीं है। यूनिफॉर्म सिविल कोड की लड़ाई वह कोई पॉपुलेशन कंट्रोल की लड़ाई नहीं है। यूनिफॉर्म सिविल कोड की लड़ाई जेंडर जस्टिस की लड़ाई है, लैंगिक न्याय की लड़ाई है कि जो महिलाओं के साथ हम लड़के और लड़कियों में परिवार में भेदभाव किया जाता है, जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी लॉ, वह लड़कों को फेवर करती है, लड़कियों को फेवर नहीं करती है। अब चीजें बदल रही हैं, उसका रीजन यही कानून, ये अनुच्छेद है आर्टिकल 44। लेकिन अभी पहले एक बार समझिएगा कि कहां-कहां प्रॉब्लम आ सकती है वहां पर। तो चाहे वो ब-, बच्चियां हो <clears throat> वो महिलाएं हो, पत्नियां हो, जिस भी भूमिका में हो, उनके साथ कई कई स्तरों पर जो है वह रिलीजन के आधार पर डिस्क्रिमिनेट किया जाता है और पुरुषों से बेहद कम अधिकार वहां पर दिए जाते हैं और धर्म के आधार पर पूरी तरह इसे जस्टिफाइड ठहराया जाता है। अब थोड़ा इसके डेवलपमेंट को भी समझने की कोशिश कीजिएगा। जब हमारा देश आजाद हुआ तो 1941 में हमने एक हिंदू, अ, जो, अ, रिफॉर्म कमेटी थी उसको हमने बनाया और उस रिफॉर्म कमेटी में यह बात उठा कि हमारी जो हिंदू सोसाइटी है वो धीरे-धीरे कई सोशल इविल से घिरी हुई है और हमें उन सोशल इविल्स को दूर करना है। इसके लिए कहा गया कि जो पर्सनल लॉ हैं उन पर्सनल लॉ को क्या करना होगा, चेंज करना होगा, उन पर्सनल लॉ को मॉडिफाइड करना होगा, उनको बेहतर बनाना होगा। ऐसे में 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन का कमेंसमेंट हो रहा था, संविधान जब लागू हो रहा था, तो अंबेडकर जी ने एक प्रस्ताव रखा और यह प्रस्ताव था हिंदू कोड बिल का। प्रधानमंत्री नेहरू जी भी इससे पूरी तरीके से सहमत थे, दोनों ने मिलकर हिंदू कोड बिल को लाने का प्रयास किया। कोड का मतलब क्या है? Set of laws, groups of laws, बहुत से कानून लाने थे। तो 1950 के बाद वह अलग-अलग समय पर अलग-अलग कानून लाए गए और 1956 तक यह कानूनों की श्रृंखला लाई गई। इसलिए 1950 टू 1956 इन्हें हिंदू कोड लॉ के नाम से जाना जाता है। इनमें Hindu marriage act, Hindu special marriage act, Hindu succession act, adoption act, तमाम तरीके के एक्ट थे, अधिनियम थे, जिनके थ्रू हिंदू पर्सनल लॉ को वह रैशनलाइज करने की कोशिश की गई, हिंदू धार्मिक समाज के व्यक्तिगत कानूनों को तार्किक बनाने का प्रयास किया गया। सवाल यह था कि आर्टिकल 44 तो यूनिफॉर्म यहां पर वह सिविल कोड की बात करता है और यूनिफॉर्म सिविल कोड का सामान्य सा अर्थ अगर समझें तो हर एक रिलीजियस ग्रुप के पर्सनल लॉ को रैशनलाइज और मॉडर्नाइज करना है। जो व्यक्तिगत कानून अलग-अलग धार्मिक समुदायों में हैं, उनके व्यक्तिगत कानूनों को न केवल लोकतांत्रिक बनाना है, आधुनिक बनाना है, प्रगतिशील बनाना है, जिससे वहां पर वह लोकतांत्रिक मूल्यों को परिवार में डाला जा सके। पारिवारिक व्यक्तिगत रिश्तों में भी लोकतांत्रिक नियम वहां पर हो, यानी वहां पर जो भाई बहन के बीच में रिश्ता है, मां बाप के बीच में रिश्ता है, वहां पर बच्चों के साथ, या वहां अलग-अलग पति पत्नी के बीच रिश्ता है, ये लोकतांत्रिक रिश्ता हो। पति केवल इस आधार पर पत्नी पर हाथ न उठाए क्योंकि वह उसका पति है, या मां बाप केवल इस आधार पर अपने बे-, बेटों पर, अपनी बेटियों पर अत्याचार न करें क्योंकि ये मेरे बच्चे हैं। तो बच्चे हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि आपकी प्रॉपर्टी है। कोई भी अगर मिसबिहेव करता है, गलत करता है, कई परिवारों में यह देखा जाता है कि वहां पर बच्चियों के साथ, बेटों के साथ बहुत बैड ट्रीटमेंट किया जाता है, उनके पूरे कॉन्फिडेंस को खत्म कर दिया जाता है अगर गार्जियनशिप अच्छा नहीं रहता है तो।
तो हम यहाँ पर अब एक ऐसी सोसाइटी में चल रहे हैं जहाँ हमारे कहीं जाकर हम ये बोल सकते हैं कि हम एक मॉडर्नाइज सोसाइटी में, प्रोग्रेसिव सोसाइटी में, एक सिविलाइज सोसाइटी में रह रहे हैं, जी रहे हैं। ये इस तरीके की कल्पना हमें करनी। तो हमने कहा कि तो हमने पर्सनल लॉ को रेशनलाइज करना स्टार्ट किया। पहली बार हिंदू मैरिज, जो हिंदू कोड एक्ट था, हिंदू कोड बिल था। सवाल पूछा गया कि हिंदुओं में ही क्यों यूनिफॉर्म क्यों नहीं, मुसलमानों के लिए क्यों नहीं, सिखों के लिए क्यों नहीं, ईसाइयों के लिए क्यों नहीं, पारसियों के लिए क्यों नहीं? जवाब यह था कि देश की आजादी कोई सामान्य तरीके से मिली हुई आजादी नहीं थी। हमारी जो आजादी थी बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण आजादी थी। सैंतालीस की आजादी दंगों के पृष्ठभूमि में हुई थी। हजारों लाखों लोग मारे गए दोनों तरफ से, चाहे वो पाकिस्तान जा रहे मुस्लिम हो और पाकिस्तान से आ रहे हिंदू हो। रास्तों में बहुत बड़ा यहाँ पर वह दंगा हुआ, रक्त रंजित वो पूरा दृश्य पूरे देश में रहा। जो लोग कल तक एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के पड़ोसी के रूप में सुख दुख में साथ साथ रहते हुए रह रहे थे, वही हिंदू और मुस्लिम बन गए और अचानक एक दूसरे की हत्या करना उन लोगों ने शुरू कर दिया। तो एक अनफॉर्चुनेट पार्टीशन हमारा हुआ था। अब इसमें प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम यह थी कि भारत अगर चाहता तो वह भी पाकिस्तान के रास्ते को चुनता, लेकिन इंडिया का जो अपना एक स्ट्रेंथ रहा है, जो अपना कल्चरल हेरिटेज रहा है, वह इसे अलग तरीके से लेकर जाता है। पाकिस्तान ने टू नेशन थ्योरी की बात की। उसने कहा धर्म के आधार पर देशों का, मुल्कों का बंटवारा होना चाहिए। पाकिस्तान ने कहा कि हम इस्लाम के आधार पर यह मुसलमानों का देश होगा और वहाँ पर पाकिस्तान को उसने डिक्लेयर किया। भारत ने कहा हम ऐसा अपने साथ नहीं करेंगे, हमारा देश विविधताओं का देश है, हमारा देश हिंदुओं के लिए भी उतना है जितना मुसलमानों के लिए, जितना सिखों के लिए, जितना ईसाइयों के लिए। संभव था जिस तरीके से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में हिंदुओं का दबदबा था, यह संभव था कि उस दौरान हिंदू राष्ट्र के भी प्रस्ताव अगर कांग्रेस चाहती तो वह भारत में ला सकती थी। लेकिन यह भारत, भारतीयता और उसकी आत्मा के साथ सबसे बड़ा धोखा होता। इसलिए भारत ने यह पहले ही दिन से लाइन खींची हुई थी कि हम यहाँ पर किसी भी धर्म विशेष के रूप में अपनी पहचान नहीं बनाएँगे, हमारा कोई रिलीजन नहीं है एज अ स्टेट, राज्य के रूप में हमारा कोई धर्म नहीं है, बाकी जिसको जो धर्म मानना है वह समाज में मान सकता है। अब सवाल यह था कि आजाद भारत हो चुका था, हमने अपनी एक छवि बना ली ही थी, हमें क्या करना है हमने सोच लिया था। लेकिन समस्या यह थी कि पाकिस्तान एक एजेंडे पे काम कर रहा था पहले ही दिन से, और वो एजेंडा क्या था? क्योंकि पाकिस्तान को मालूम था कि एक बड़ी तादाद में भारत में मुसलमान रह रहे हैं। अगर देखा जाए तो दुनिया में तीसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी वो भारत में रहती है। इंडोनेशिया, पाकिस्तान के बाद तीसरी सबसे बड़ी मुस्लिम आबादी पूरी दुनिया में वो भारत में रहती है।
तो पाकिस्तान का प्रयास हमेशा इस आबादी को यहां पर यह एहसास दिलाना होता था कि तुम भारत में सेकेंडरी सिटीजन हो, भारत में दूसरे स्तर के द्वयम दर्जे के नागरिक हो। उनका यह प्रयास होता था कि वो पूरी दुनिया में भारत की एक छवि बनाएं कि भारत माइनॉरिटीज का एक्सप्लॉइटेशन करता है, भारत में अल्पसंख्यकों के ऊपर हमले होते हैं, भारत पर अल्पसंख्यकों के साथ अत्याचार होते हैं, एट्रोसिटीज होती हैं, भारत में अल्पसंख्यक डरे हुए हैं। इस तरीके का एक प्रोपेगेंडा पाकिस्तान ने वह वर्ल्ड वाइड वहां पर करना शुरू किया। हमारे देश में कम्युनल वायलेंस होते हैं, कम्युनल टेंशन होते हैं, लेकिन इतने सिंपल मेजॉरिटी और माइनॉरिटी रिलेशन में इसको आप नहीं ड्रॉ कर सकते। कई जगहों पर यह देखा गया कि जहां पर वह हिंदू कम्युनिटी नंबर में यानी न्यूमेरिकली ज्यादा थे तो उन्होंने मुसलमानों पर ज्यादा अत्याचार किया। तो कई ऐसी भी जगह हैं जहां मुस्लिम आबादी ज्यादा थी तो वहां हुआ हिंदुओं पर हावी पड़े। और वो जो ये कम्युनल टेंशन है, ये पूरे समाज की विशेषता नहीं है कि पूरे देश में कम्युनल टेंशन होते, ये स्पेसिफिक एरिया की टेंशन है। और यह कुछ एनार्किस्ट, कुछ अराजक तत्व के लोग जो प्री मोटिवेटेड हैं, पहले से डिसाइडेड है कि ये काम हमें करना है, दंगे हमें भड़काना है, लोगों को लड़ाना है, ये उनके द्वारा यह बिल्कुल वेल प्लान तरीके से लाया जाता है। इसलिए इंडिया के बारे में यह कंक्लूड करना बेहद गलत है कि यहां पर माइनॉरिटीज के साथ सेकेंडरी ट्रीटमेंट किया जाता है। लेकिन ये प्रोपेगेंडा पाकिस्तान वहां पर लेकर चल रहा था और माइनॉरिटीज के साइकोलॉजिकल फियर को कैपिटलाइज करना चाहता था भारत के। इसलिए हमने एक बड़ा डिसीजन लिया। हमने कहा कि चूंकि धर्म सबसे संवेदनशील मुद्दा भारत में है और इस सोसाइटी को रेशनलाइज होते होते समय लगेगा, हमें पहले लीड बाय एग्जाम्पल, उदाहरण देकर यहां पर जो है आगे बढ़ना होगा। तो सबसे पहला हमारे लिए जरूरत यह बात का था कि अगर हम हिंदू रिलीजन में अगर किसी तरीके का रेशनलाइजेशन यानी मेजॉरिटी जो रिलीजन है अगर उसके धर्म नियमों में कोई बदलाव कर रहे हैं तो अदर कम्युनिटी के लिए ऐसे सरकार के बदलाव को स्वीकार कर पाना ज्यादा आसान होगा। तो हमने मेजॉरिटी रिलीजन में जो पर्सनल लॉ थे उनको चेंज करने के लिए 1950 से 56 में ये कानून हिंदू कोड बिल के लिए लेकर आए। और आपको क्या लगता है कि ये इतना आसान रहा होगा? हिंदू कोड बिल में क्या चेंजेस आई थी? पहली बार हिंदू रिलीजन में वह डाइवोर्स का कंसेप्ट आया, तलाक की व्यवस्था आई। और ये अपने आप में आज आपके लिए तलाक शब्द सुनना आसान सा शब्द लगता है। 1950 के दशक में तलाक शब्द या किसी कीमत पे किसी हिंदू को बर्दाश्त नहीं होता। क्यों? क्योंकि हमने पहले ही कहा कि हमारे यहां मैरिज जो है वह एक पवित्र बंधन, वह एक संस्कार, धार्मिक संस्कार माना जाता है कि यहां पर कोई अलग हो ही नहीं सकता है। तो ये एक बड़ा रिजिड यह सेंटिमेंट यहां पर हिंदुओं में था।
इसी हिंदू कोड बिल के तहत इंटरफेथ मैरिजेस को, इंटरकास्ट मैरिजेस को प्रमोट किया गया कि अंतरजातीय विवाह और अंतरधार्मिक विवाह भी हो सकते हैं। भारत में हिंदू समाज में तो स्थिति ये थी कि एक गांव में वह शादियां नहीं हो सकती थी, और यहां पर बात हो रही है अलग धर्म में, अलग जाति में शादी। यह अपने आप में हिंदू सोसाइटी के फंडामेंटल जो लॉ थे, फंडामेंटल रूल्स थे, उनको चेंज करने वाले थे। इसमें बोला गया कि अब महिलाओं को, बच्चियों को भी वह पिता की प्रॉपर्टी, पैट्रिकल जो है प्रॉपर्टी है, उसमें वहां पर हिस्सेदारी मिलनी चाहिए। ऐसे कानून आ रहे थे जो वाकई हिंदू सोसाइटी को एक्सेप्ट कर पाना वहां पर क्या था, वह मुश्किल था। इसीलिए इस दौर में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस कानून के पक्ष में नहीं थे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी इस कानून के पक्ष में नहीं थे, और ऐसे बहुत से लीडर थे जिनका कहना था कि अभी यह समय नहीं है, हिंदू सोसाइटी धीरे-धीरे अपने को खुद चेंज कर लेगी, बाहर के कानून द्वारा इसको बदलने की जरूरत नहीं। लेकिन सवाल था कि हम लंबे समय तक इंतजार नहीं कर सकते थे, हम अगर पॉलिटिकल will power नहीं दिखाते तो इस तरीके का चेंज नहीं आता। हिंदू कोड बिल आया और हिंदू कोड बिल जब आया तो इसने वाकई सोसाइटी को चेंज करने में बड़ा रोल प्ले किया। धीरे-धीरे समय के साथ महिलाओं की स्थिति में सुधार आया। धीरे-धीरे तलाक जैसी प्रथाएं, अगर कोई विवाह वह नहीं अगर सही तरीके से चल पा रहा है, आप खुद सोचिए कि एक कोई व्यक्ति है जो बहुत बदतमीज है, बहुत हिंसक किस्म का है, और एक कोई लड़की है जो वहां पर हर संभव अपनी कोशिश कर रही है, लेकिन इसके बावजूद उसके साथ प्रताड़ना हो रहा है, तो क्या फिर भी दोनों को साथ रहना चाहिए? और अगर फिर भी आपका लॉजिक ये बोलता है कि दोनों को साथ रहना चाहिए, तो इसका मतलब है कि आपको क्या कराने की जरूरत है, अपने आप को बेहतर कराने की जरूरत है, अपनी सोच बदलने की जरूरत है। तो यहां पर इस तरीके के जो प्रॉब्लम थे, तो ये बड़ा नेचुरल सा यहां पर एक रेमेडीज के रूप में था। बहरहाल तो हमने जो है ये हिंदू सोसाइटी में एक बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन देखा। इस कानून के बाद धीरे-धीरे बदलाव की प्रक्रिया शुरू हो गई। 1985 में एक ऐसा ही मामला मुस्लिम सोसाइटी से जुड़ा हुआ आया। मुस्लिम सोसाइटी की साहबानो, 62 वर्ष की महिला साहबानो, वह कोर्ट में पहुंचती हैं। उनके पति जो खुद एक वकील रहते हैं, वह उनसे अलग होना चाहती हैं। मुस्लिम जो मैरिज हमने कहा उसमें तो वह सोशल कॉन्ट्रैक्ट है और उसमें तलाक, डाइवोर्स, वह निकाह के साथ ही वहां पर उसकी शर्तें बता दी जाती हैं और तलाक वहां पर आसान है, तलाक दिया जा सकता है, लिया जा सकता है। तो यह तलाक का एक मामला वहां पर था। पति पत्नी दोनों राजी थे तलाक देने के लिए। 1985 शाहबानो महिला का यह मामला था।
लेकिन Hindu religion Hindu code bill के माध्यम से चल रहा था और मुस्लिम रिलीजन मुस्लिम सरिया एक्ट के माध्यम से, जो सरिया के नियम थे उसके हिसाब से चल रहे थे, उसमें कोई चेंज नहीं था। जो हिंदू कोड बिल था, हमने कहा उसमें पहली बार डाइवोर्स का कंसेप्ट आया, तलाक का कंसेप्ट आया। कहा गया कि पुरुष महिला अलग हो सकते हैं, लेकिन चूंकि हमारे यहां 90 के पहले तक विमेन को कोई पब्लिक लाइफ में अपॉर्चुनिटी नहीं थी, न तो बचपन में उन्हें पढ़ाया जाता था, न तो उनके अंदर कोई ऐसा स्किल डेवलप, स्किल क्या होता था महिलाओं के अंदर, उनका फ्यूचर कैरियर बचपन से क्लियर होता था। वह बचपन में ही छोटी सी रहती थी तो वह घर के जो है बर्तन साफ करना या जो है आ, आटा गूंथना, छोटे-छोटे काम करना शुरू कर देती थी। यानी धीरे-धीरे उसे अपने कैरियर को मालूम है कि क्या करना है। जैसे बड़ी होती थी उसे डांस सिखाया जाता था, म्यूजिक सिखाया जाता था, कढ़ाई बुनाई सिखाई जाती थी, अलग-अलग तरीके। और जब वह स्कूल भेजी जाती थी, कॉलेज भेजी जाती थी, तो होम साइंस दिलाया जाता था, आर्ट दिलाया जाता था, म्यूजिक दिलाया जाता था, वहां डांस सिखाया जाता था। ऐसे सब्जेक्ट्स जो कहीं ना कहीं महिलाओं के कैरियर से जुड़े हुए होते थे। और जब उनका इंटरव्यू होता था तो बहुत से लोग आते थे और वहां पर इंटरव्यू लेते थे कि अच्छा बच्ची ये बताओ, बेटी ये बताओ कि तुमको गाने आता है, एक गाना गा के सुनाओ, नाचने आता है। तो वहां पर इंटरव्यू भी होता था और इंटरव्यू के बाद उन्हें जॉब मिल जाता था वाइफ का। अब ये यहां पर इस पूरे प्रोसेस को सिंप्लीफाइड कई लोगों के लिए ऑफेंसिव हो सकता है। ये बातें जो हैं सुनना कई बार हमें आहत कर सकती है कि विवाह को आप इस तरीके से या पत्नी जो होना क्या वह एक जॉब है, इस तरीके से बताया जा रहा है, तो बिल्कुल नहीं। सवाल इस चीज का है, इसके पीछे जो महिलाओं की स्थिति वहां पर कमजोर बनी हुई थी, हम चर्चा उस बात की कर रहे हैं, न तो हम उस नैतिक उस मूल्यों की बात कर रहे हैं या उसके नैतिक महत्व की। जो विवाह है, जो पति पत्नी के बीच एक खास रिश्ता है, वो एक बड़ा महत्वपूर्ण अलग सा रिश्ता है, अलग चीज है। लेकिन सवाल यह है कि इसके पीछे जो महिलाओं के साथ गलत हो रहा है उसको हम जस्टिफाई नहीं कर सकते। तो महिलाओं के पास कोई स्किल नहीं होता था। अब आप सोचिए कि एक महिला को एक, अगर 1960 में एक पुरुष ने एक महिला को तलाक दे दिया या महिला ने अपने पति को तलाक दे दिया, अब वो महिला क्या काम करेगी? उसके पास कोई स्किल नहीं है, उसके पास कोई डिग्री नहीं है कि वो जाए और जॉब ले ले, उसके पास कोई डिग्री नहीं। म्यूजिक वगैरह उसने सीखा है, लेकिन वो सीधे लता मंगेशकर, आशा भोसले बनने के लिए नहीं सीखा है, बस इतना जितने से दो लोग चार लोग सुन ले। वो स्किल ऐसा नहीं था जो पब्लिक फोरम पर वहां पर कर सके। बचपन से अब तक वह साई नेचर की रही है, यही उसको सिखाया भी गया है। पहली बार तो वह सामाजिक जीवन को झेलने जा रही है। अब सवाल है कि डाइवोर्स के बाद अगर वह अपने मूल घर जाना चाहती है तो मूल घर में अब माता पिताजी तो बूढ़े हो गए या हो सकता है कि उनका निधन हो जाए। अब उस मूल घर में जहां से वो आई थी वहां पर भैया और भाभी का राज चल रहा है, और भैया भाभी कैसे बर्दाश्त, खासकर भाभी कैसे बर्दाश्त करेंगी कि वहां पर अब ये ननद आकर यहां हमारे साथ रहेंगी, बर्डन बनकर रहेंगी। अमूमन रिश्ते बड़े कॉम्प्लिकेटेड से होते हैं, सुनने में अलग तरीके के लगते हैं, देखने में अलग तरीके के होते हैं। तो यहां पर प्रॉब्लम यह थी कि उनका एक्सप्लॉइटेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाता था, न उन्हें उस घर में जगह मिलती थी न इस घर में जगह मिलती थी। महिलाओं के लिए कोई रास्ता नहीं सोचता था और ये बहुत बहुत बुरी स्थिति हो जाती थी महिलाओं के लिए। इसलिए कई बार अधिकांश महिलाएं तलाक के बारे में सोचती भी नहीं है, मार खाती पीटती कुछ भी करती हैं। उन्हें क्या मालूम है कि इस जीवन से ज्यादा बदतर जीवन तो बाहर का जीवन है। अगर उनके अंदर स्किल हो, अगर वो कैपेबल हो, उनके अंदर वो कॉन्फिडेंस हो, तब वो बाहर निकल सकती है। अब हमने कहा कि ये चीज पॉलिसी मेकर अच्छे से जानते थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा शुरुआती दौर में कि अगर कोई भी पति पत्नी के बीच हिंदू रिलीजन में वह तलाक होता है तो पति का यह दायित्व होगा कि उसकी जो इनकम होगी उसका एक हिस्सा वह किसको देगा, पत्नी को देगा। जुडिशरी ने कहा यह हम सेटलमेंट कर देंगे कि वह कितना पैसा आपको देना है, जिससे महिला की जरूरत पूरी होती रहे। तो ये एक अच्छी व्यवस्था हो गई कि चलो अब महिलाओं का शोषण तो कम से कम इससे रुकेगा, उनके पास अगर वो पैसा आएगा तो कम से कम अपना और अपने बच्चों का भरण पोषण तो कर पाएंगी। 1985 में शाहबानो ने यही मांग की, हालांकि शरिया एक्ट में कहीं ऐसा लिखा हुआ नहीं था, लेकिन उन्होंने मांग यही की। इसके पीछे तर्क जो दिया गया वो क्या था? तर्क यह था कि सीआरपीसी की एक धारा है, धारा 125। यह धारा 125 कहती है कि अगर किसी भी पुरुष द्वारा अपनी पत्नी को, अपने मां-बाप को, अपने बच्चे को त्याग दिया जा रहा है तो ऐसी स्थिति में उनके भरण पोषण, पोषण का दायित्व पुरुष पर होगा। ये जो सीआरपीसी की धारा है इसमें किसी धर्म को नहीं, ये सभी धर्मों पर लागू होती है। ये मामला जब सर्वोच्च न्यायालय में पहुंचा तो सर्वोच्च न्यायालय ने सीआरपीसी की इसी धारा का उल्लेख करते हुए कहा कि अगर शाहबानो के पति शाहबानो को छोड़ रहे हैं और वो भी बासठ वर्ष की अवस्था में, तो ऐसे में उन्हें भरण पोषण देना चाहिए। शाहबानो को क्या देना चाहिए? भरण पोषण देना चाहिए, राइट टू मेंटेनेंस। जैसे ही सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय आया, इस निर्णय का विरोध पूरे भारत में बड़े स्तर पर देखा गया। कहा गया कि यह हमारे समुदाय के धार्मिक व्यवहारों में हस्तक्षेप करने का न्यायिक जो है प्रयास है और इसे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। असल में सोसाइटी के कुछ फंडामेंटलिस्ट या सोसाइटी के कुछ ऐसे रिजिड लोग जो सोसाइटी में किसी भी तरीके के ट्रांसफॉर्मेशन को वह अपने रिलीजियस आइडेंटिटी के खिलाफ मांगते हैं, वे ऐसा विरोध हमेशा शुरू कर देते हैं।
अब ऐसी स्थिति में जैसी, और हमने कहा कि यह विरोध हिंदू कोड बिल जब आ रहा था तब भी हुआ था, और यहाँ पर तो न्यायपालिका ने एक छोटा सा निर्णय दिया हुआ था और इसका विरोध बहुत ज़्यादा हुआ। यह विरोध इतना बढ़ता गया, यह रिलीजियस सेंटिमेंट इतना ज़्यादा बढ़ता गया कि उस वक्त की जो तत्कालीन सरकार थी, राजीव गांधी सरकार, उन्हें यह निर्णय लेना पड़ा एक कानून बनाकर कि सीआरपीसी की धारा 125 वह मुस्लिम समुदाय पर लागू नहीं होगी। यानी उन्होंने न्यायालय के निर्णय को निरस्त कर दिया। यह सबसे रिग्रेसिव स्टेप गवर्नमेंट का था, क्योंकि एक जो यूनिफॉर्म सिविल कोड की ओर कदम बढ़ रहे थे, सोसाइटी के ट्रांसफॉर्मेशन की ओर जो कदम बढ़ रहे थे, वो कदम अचानक इस जगह पर आकर रुक गए, केवल कुछ फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस की वजह से। क्योंकि आज नहीं कल यह सब ट्रांसफॉर्मेशन, आज अगर मुस्लिम समाज की महिलाओं को वह उस वक्त उन्नीस सौ सत्तासी में वह राइट टू मेंटेनेंस नहीं मिला, तो यह ज़रूरी नहीं कि भविष्य में नहीं मिलेगा, भविष्य में तो मिलेगा ही मिलेगा। इसके लिए वह will power वहाँ पर दिखाने की ज़रूरत है, इसको जो है अवॉइड करने, इग्नोर करने की ज़रूरत नहीं है। यह कोई रिलीजियस मैटर नहीं है, इसको धार्मिक रूप देने की कोशिश गलत तरीके से की जा रही है, यह एक लैंगिक मुद्दा है। अब आइए एक दूसरा मुद्दा समझते हैं। 95 में केस आया सरला मुदगल केस। सरगा सरला मुदगल के जो पति हैं उन्होंने सरला को छोड़कर धर्म बदला और एक मुस्लिम धर्म में उन्होंने अपने को बदल लिया और उन्होंने शादी कर ली। जैसे ही उन्होंने शादी की तो सरला ने कहा राइट टू मेंटेनेंस, आपने हमको छोड़ा है, हमारा भरण पोषण का अधिकार दीजिए। उन्होंने कहा देखो सरला, अगर हम हिंदू रहे होते तब तो हम तुमको पक्का जो है वह राइट टू मेंटेनेंस देते, अब तो हम हो गए मुस्लिम और हम जो है राइट टू मेंटेनेंस शरीयत एक्ट में है नहीं। सवाल इस चीज का कि क्या अपने निहित स्वार्थों को पूरा करने के लिए धर्म का इस्तेमाल करना चाहिए? इस तरीके के कृत्य हिंदू या मुस्लिम दोनों ही धर्म के मूलभूत नैतिक सिद्धांतों की अवहेलना करते हैं, उन्हें कमजोर बनाते हैं। यानी अब सरला मुदगल जैसे केस जो हैं ये बता रहे थे कि कैसे यहाँ पर एक मिसयूज ऑफ रिलीजन यहाँ पर या पर्सनल लॉ का मिसयूज किस तरीके से हो रहा था। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुँचता है सरला मुदगल केस में। कोर्ट ने इसको बड़ी गंभीरता से लिया। कोर्ट ने कहा कि ये यूनिफॉर्म सिविल कोड जो आप देख रहे हैं, इसका विरोध अगर आप कर रहे हैं तो ये जान लीजिए यूनिफॉर्म सिविल कोड आर्टिकल 25, 26 इन सब का विरोधी नहीं है। अगर आज नहीं कल सरकार यूनिफॉर्म लॉ लेकर आ रही है, अगर समान नागरिक संहिता लेकर आ रही है और कोई कहे कि यह धार्मिक स्वतंत्रता का विरोध है तो यह कतई सही नहीं है, बिल्कुल गलत है। कोर्ट का कहना था कि असल में यूनिफॉर्म सिविल कोड को समझने वाले वह धर्म में हस्तक्षेप के रूप में समझ रहे हैं, यह कोई धर्म में हस्तक्षेप नहीं है, यह सामाजिक सुधार का प्रयास है, यह लैंगिक न्याय देने का प्रयास है। एक पंथ निरपेक्ष देश में एक पंथ निरपेक्ष कानून की जरूरत होती है, धार्मिक कानूनों की जरूरत एक पंथ निरपेक्ष देश में नहीं होती है। इस बात को समझने की जरूरत है।
सरला मुदगल केस में न्यायालय ने केंद्र सरकार को निर्देश दिया कि यूनिफॉर्म सिविल कोड की दिशा में तेजी के साथ प्रयास किए जाएं और इस तरीके से यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो मुद्दा था वो धीरे-धीरे सेंसिटिव होता गया। अब देखिए यहां से एक समस्या शुरू हो गई। समस्या यह शुरू हो गई कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का मुद्दा 90 के बाद अचानक पॉलिटिसाइज्ड हो गया, राजनीतिक बन गया। अगर यह राजनीतिक मुद्दा न बना होता तो शायद यूनिफॉर्म सिविल कोड अब तक हो भी गया होता। शुरुआती दौर में बीजेपी, जनसंघ जैसी पार्टियां वो खुद यूनिफॉर्म सिविल कोड की विरोधी थी और कांग्रेस जैसी पार्टियां यूनिफॉर्म सिविल कोड की उतनी ही पैरोकार थी। लेकिन शाहबानो केस के बाद तो ऐसा कुछ हुआ कि पूरा का पूरा जो एनवायरनमेंट, पॉलिटिकल एनवायरनमेंट था वो बदल गया। अब बीजेपी और अदर पार्टियों की जो इस तरीके की पार्टी थी उनका मेन एजेंडा था कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया जाए, और कांग्रेस और लेफ्ट पार्टी जो थी अब उनका यह कहना था कि नहीं, इस पर हमें सहम संभल संभल कर चलने की जरूरत है। तो एक तरफ माइनॉरिटी अपीजमेंट कांग्रेस और लेफ्ट पार्टी की तरफ से शुरू हो गई और एक तरफ बीजेपी और अदर पार्टियां जो है मेजॉरिटी अपीजमेंट। इस माइनॉरिटी और मेजॉरिटी अपीजमेंट में यह रंग धार्मिक और राजनीतिक होता गया। यूनिफॉर्म सिविल कोड कोई भी, अगर आपसे मैंने कहा ना शुरुआत में कि मैं पूछूं यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, आप कहेंगे कि हाँ होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? तो आपके दिमाग में गलत तर्क हैं जिन तर्कों के आधार पर आप ये बोलेंगे। जैसे कि बताइए अगर यूनिफॉर्म सिविल कोड होगा, मुसलमानों में चार शादियां होती हैं, हिंदुओं की सबसे बड़ी समस्या यही बनी हुई है कि बताइए वहां चार शादियां, हम एक ही शादी, हमको भी मौका मिलना चाहिए चार शादी का। आप खुद सोचकर देखिए, क्या आज के इस समय में, महंगाई के समय में कितने मुस्लिम चार शादी करने का, दो शादी करने का साहस कर सकते हैं? ये एक रॉन्ग फैक्ट है, ये कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, कई जगहों पर यह एक शोषण का तरीका बना है, एक दो मामले, चार मामले ऐसे आ सकते हैं, लेकिन यह जो है एक प्रेजुडाइज्ड सोच है, धार्मिक रूप में पूर्वाग्रही सोच है। यूनिफॉर्म सिविल कोड इसलिए होना चाहिए कि वो चार शादियां करते हैं। असल में यूनिफॉर्म, और ये हमने कहा मेजॉरिटी और माइनॉरिटी जो यहां पर सेंटिमेंट, और माइनॉरिटी अगर किसी अल्पसंख्यक से बोले कि ट्रिपल तलाक, निकाह हलाला खत्म होना चाहिए नहीं, तो वो मानने को कोई तैयार नहीं होगा कि नहीं नहीं ये गलत है। बहुत से ऐसे लोग आपको मिल जाएंगे आपके घरों में, आसपास के लोग में, मुस्लिम समुदाय से, जो कहेंगे नहीं बिल्कुल नहीं, निकाह हलाला बिल्कुल सही है इस तरीके का। तो हम ट्रिपल तलाक पर भी कल बात करेंगे। तो सवाल इस चीज का है कि ये जो सेंटिमेंट हो गया ना, वो मेजॉरिटी सेंटिमेंट और माइनॉरिटी सेंटिमेंट, ये इतना हावी दिमाग में हो चुका है कि इसने इस मुद्दे को डाइल्यूट करके रख दिया।
कल हम लोग बात करेंगे कि आखिर यूनिफॉर्म सिविल कोड अगर इतना जरूरी है तो फिर क्यों नहीं लागू हो पा रहा है, लागू होने में क्या समस्या है। अभी तो हमने एक पक्ष बताया है, अभी हम इसके दूसरे पक्ष को भी बताएंगे। इतना आसान नहीं है यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करना, और केवल इसलिए नहीं कि यह धार्मिक रूप में संवेदनशील मुद्दा है, बल्कि कुछ और रीजन है जिनकी वजह से यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू कर पाना मुश्किल है। कल हम लोगों का डीपीएसपी खत्म हो जाएगा और फिर हम लोग फंडामेंटल ड्यूटीज की तरफ मूव करेंगे। Thank you.